Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 13th of April 2022. तो गाइज आज है तारीख 13 अप्रैल 2022 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। The Hindu कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को Pdf link के नाम से एक लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना, चैनल ऑटोमेटिकली अपना आप ओपन होगा, उसको जाकर ज्वाइन कर लेना। अदरवाइज उस प्रकार से चैनल नहीं मिलता है तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आप लोग डायरेक्टली टेलीग्राम को डाउनलोड कर सकते हो। देन उसके बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपके सामने ये तीन चैनल निकल कर आएंगे। एक आंसर राइटिंग के लिए है, एक के आगे upsc लिखा हुआ है और एक के आगे कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ पर भी आपको 12,000 प्लस सब्सक्राइबर्स मिल जाते हैं। तो तीनों को ही जाकर आप लोग यहाँ पर ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आपको डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ, डेली Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ और इंपॉर्टेंट डिजिटल नोट्स को प्रोवाइड करवा दिया जाता है। नाउ बढ़ते हैं आगे और स्टार्ट करेंगे हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ में। आज आप लोग को मैप में जाकर देखना है वाइगई रिवर को। देखो आपसे वही क्वेश्चन मैप के लिए पूछे जा रहे हैं जो कि रिसेंटली चर्चा में है और upsc प्रीलिम्स 2022 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वाइगई रिवर को मैप में अच्छे से देख सकते हो। देन उसके बाद कमेंट सेक्शन में टाइप करना है कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। बढ़ते हैं आगे और आप लोगों को लग रहा होगा काफ़ी अलग अलग सा डिस्कशन है, आज मैंने पीपीटी प्रिपेयर कर रखी है, ऐसा क्यों, मैं आप लोगों को उसके बारे में आगे बताऊंगा। बट ओवरऑल लेक्चर बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा हम लोगों का डेली बेसिस पर लेक्चर होता है उससे कहीं गुना ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। एडिटोरियल्स आज के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, प्लस जो छोटी-छोटी न्यूज़ है वो भी इंक्लूडेड है, सब कुछ आपको मिलेगा। पूरा complete newspaper as it is चलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर जो Important Notes होते हैं, स्पेशल नोट जिसको मैं बोलता हूँ, जिसके लिए यहाँ पर आप लोग काफ़ी परेशान रहते हो कि ये नोट्स नहीं मिल रहे हैं, वो सब चीज़ें मैंने इंक्लूड कर रखी है, ठीक है। तो आपका जो भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं उसकी काफ़ी सारे सोल्यूशन भी आज मिलने वाले हैं। तो फिलहाल तो अभी हम लोग अपने थंबनेल को डिस्कस करते हैं, उसके बाद कहानी को आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे आप देख पाओगे अभी रिसेंटली India और यूएस की मीटिंग होती है, जहाँ पर जो बाइडन और साथ ही साथ यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी दोनों के बीच में वर्चुअल समिट भी होता है, मतलब कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बातचीत होती है। और उसी वर्चुअल समिट के दौरान हमारे 2+2 मीटिंग भी चलती है, मतलब कि India की साइड से हमारे डिफेंस मिनिस्टर और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और यूएस की साइड से उनके डिफेंस मिनिस्टर और उनके एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, इनके बीच में डिस्कशन चलता है। अब डिस्कशन चलते चलते यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स निकल कर आए, उन सबको कंपाइल करके मैं आप लोग को यहाँ पर इस पूरे मीटिंग का एनालिसिस देने वाला हूँ। अब एनालिसिस बहुत अच्छे से इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर आज एक एडिटोरियल भी आया हुआ है, प्लस यहाँ पर छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पब्लिश हुए हुए हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, इस पूरे मीटिंग के दौरान यूएस की तरफ से एक स्टेटमेंट निकल कर आता है, वो यह है, US will stand by India against China's belligerence on border, Austin tells Rajnath. Austin जो कि यहाँ पे आप कह सकते हो यूएस के डिफेंस सेक्रेटरी हो गए और राजनाथ सिंह जी आपको पता होगा हमारे डिफेंस मिनिस्टर हो गए India के। तो यहाँ पर यूएस ने ये बोला कि चाइना के खतरे से जो आज के टाइम पर India जूझ रहा है उसके अगेंस्ट में यहाँ पर कहीं ना कहीं अमेरिका मदद करेगा, अमेरिका भारत के साथ खड़ा रहेगा। अब ऐसा यूएसए ने क्यों बोला कि हमारे साथ खड़ा रहेगा? देखो उसके पीछे के रीज़न कई सारे हैं। उसके पीछे के रीज़न ये है कि आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे कि कितनी कंट्रीज़ ने मिलकर फोकस कर लिया India के ऊपर कि India का पॉइंट ऑफ व्यू चेंज कर दे रशिया यूक्रेन के वॉर को लेकर। लेकिन India हमेशा से यहाँ पर अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे मतलब डटा रहा। आप लोगों को पता होगा जो हम लोगों ने डिसाइड किया, जो हम लोगों ने स्टेटमेंट दिया वो एज इट इज़ रहा, ठीक है। हम लोगों ने यूएनएससी के अंदर जो भी यहाँ पर वोटिंग है उसके अंदर एब्सटेन किया, जहाँ पर भी एब्सटेन किया गया वो एब्सटेन हमारा रहा है। हम लोगों को बहुत सारी कंट्रीज़ की तरफ से मतलब ऐसा फोर्स किया गया कि भाई र-, रशिया के अगेंस्ट में बोलो, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन जो बाइडन को पता ये चलता है कि बिल्कुल आज के टाइम पर India रशिया के साथ में इसलिए खड़ा है क्योंकि जो हमारा पास्ट है, जो हमारी हिस्ट्री है, अगर हम लोग उसको अच्छे से देखें तो रशिया India के साथ में काफ़ी सारे इंसिडेंट में खड़ा हुआ था। तो जो बाइडन को ये तो पता है कि हाँ India अपनी पुरानी दोस्ती भूलेगा नहीं और इसी वजह से आज के टाइम पर ये अपने रिलेशंस को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए India के साथ में ये स्टेटमेंट दे गए। उसके साथ साथ मीटिंग के अंदर काफ़ी इंटरेस्टिंग बात हुई है। आप लोग देखोगे मतलब कि जो भी हमारे मिनिस्टर्स थे उन्होंने यहाँ पर एक तरीके से मचा दिया पूरी मीटिंग में। अभी मैं आपको ये दिखाता हूँ, अ, ये आर्टिकल आप देख पाओगे बहुत ज़्यादा पब्लिश हुआ था। इसके अंदर क्या हुआ, देखो जो भी मीटिंग चलती है, मीटिंग के बाद यहाँ पर बैठते हैं हमारे मिनिस्टर्स, फिर रिपोर्टर्स वगैरह क्वेश्चन पूछते हैं। तो रिपोर्टर्स ने यहाँ पर क्वेश्चन पूछा और हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ने एक तगड़ा जवाब दिया। ये वीडियो कल वायरल हो रहा था, मतलब एक इंटरेस्टिंग सा, मतलब आप देख पाओगे क्या है, मतलब इन्होंने एक पूरा का पूरा आंसर दिया है। क्वेश्चन ये पूछा गया इनसे कि देखो आज के टाइम पर रशिया लगातार यूक्रेन पर अटैक कर रहा है और India अभी भी यहाँ पर रशिया से तेल परचेज कर रहा है, ऐसा क्यों? एनर्जी के सेक्टर में हम लोग यहाँ पर रशिया को काफ़ी सारा पैसा दे रहे हैं उसे परचेज कर कर, तो रशिया को हेल्प मिल रही है, ऐसा क्यों किया जा रहा है? तो इसके रिस्पॉन्स में एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर यानी कि हमारे एस जयशंकर साहब क्या बोलते हैं, मैं आप लोगों को इनके मुंह जबानी सुनाता हूं। आप लोग थोड़ा सा वेट करो, एक वीडियो आप लोग देखो।
I think I probably answer for both of us. Uh, so, uh, first of all, uh, thank you for the advice and suggestions in your question. Uh, I prefer to do it my way and articulate it my way. Now, uh, as Secretary Blinken has pointed out, we have made uh, a number of statements which outline our position uh, in the UN, in our parliament, and in other forums. And briefly, uh, what those positions state is that we are against the conflict. We are for dialogue and diplomacy. Uh.
Uh, we are for uh, urgent cessation of violence, uh, and we are prepared to contribute in whatever way to these objectives. Uh, I noticed you refer to oil purchases. Uh, if you are looking at energy purchases from Russia, I would suggest that your attention should be focused on Europe, which probably uh, we do buy some uh, uh, energy which is necessary for our energy security. But I suspect looking at the figures, probably uh, our total purchases for the month would be less than what Europe does in an afternoon. So you might want to think about it.
I hope आप लोग को यहाँ पर अच्छे से आवाज़ आई होगी वीडियो की, नहीं आई है तो चलो मैं आप लोग को बताता हूँ। यहाँ पर इनके थ्रू ये बोला गया कि देखो, जब यहाँ पर पूछा गया कि भारत आज के टाइम पर क्यों ऑयल परचेज कर रहा है रशिया से, तो इनका कहना ये हुआ कि देखो, पहली चीज़ आप इंडिया के ऊपर फोकस करने की बजाय आपको यूरोप के ऊपर फोकस करना चाहिए, ठीक है। और यूरोप के ऊपर फोकस करते हुए यहाँ पर इन्होंने ये बोला कि इंडिया तो यूरोप के कंपैरिजन में बहुत कम ऑयल परचेज कर रहा है। We buy some energy necessary for our energy security, अभी आपने सुना होगा इन्होंने खुद बोला है। फिर साथ ही साथ यहाँ पर इन्होंने ये बोला कि जब हम लोग फिगर्स को देखते हैं तो यहाँ पर ये पता चलता है कि हम लोग यानी इंडिया जितना एक महीना में ऑयल को परचेज कर रहा है उतना तो यहाँ पर यूरोप में एक मतलब दिन के अंदर एक दोपहर में यहाँ पर ऑर्डर आ जाता है। तो मतलब इंडिया के कंपैरिजन में आप देख पाओगे बहुत सारा तेल तो यूरोप में अगर आए, तो आप यहाँ पर कैसे कह सकते हो कि हम लोग यहाँ पर एनर्जी परचेज कर रहे हैं और उसके बदले में पैसा जा रहा है रशिया के पास में। तो पहले आप यूरोप को भी देखना चाहिए। आप देख पाओगे यह पूरा का पूरा हिंदी में ट्रांसलेशन मैंने यहाँ पर कर दिया है। क्लियर हुआ? फिर उसके साथ साथ यहाँ पर मीटिंग के अंदर ये क्लियर होने के बाद यहाँ पर एक चीज़ और निकल कर आती है। जो बाइडन ने यहाँ पर फोकस किया हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के ऊपर कि हम लोग जो रशिया से आज के टाइम पर ऑयल गैस को परचेज कर रहे हैं उसको ये कम कर सकें, उसके रिलायंस को कम कर सकें, उसके ऊपर फोकस किया जा रहा था। क्योंकि जब हम लोग बात करते हैं इंडिया की तो इंडिया बहुत सारा तेल खरीदता है आज के टाइम पर। लगभग आप कह सकते हो भारत के अंदर जो 85% क्रूड ऑयल है वो हम लोग इंपोर्ट करते हैं, हम लोग यहाँ पर परचेज करते हैं अलग अलग कंट्री से, जिसमें से 60% जो तेल है वो हम लोग गल्फ कंट्री से खरीदते हैं, इराक वगैरह से, ये तो आपको पता ही है, ये मैं काफ़ी बार आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। साथ ही साथ यहाँ पर अगर जब हम बात करें रशिया से, तो रशिया से सिर्फ और सिर्फ हम लोग 2% ही यहाँ पर तेल को खरीदते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। बाकी यहाँ पर आप लोग देख पाओगे अमेरिका और, और भी छोटे-छोटे देश हैं, वहाँ से भी हम लोग यहाँ पर थोड़ा बहुत तेल ले लेते हैं। बाकी क्या हुआ, ये मुद्दा डिस्कस होने के बाद यहाँ पर एक और मुद्दा उठता है, वो है बूचा किलिंग के बारे में। आपको पता होगा रशिया के अंदर एक बूचा मैसेकर देखने को मिला, जिसको लेकर बार बार क्वेश्चन उठ रहे थे, और भारत ने भी यहाँ पर आप कह सकते हो बूचा को कंडेम किया, इसकी आलोचना करी है कि हाँ बिल्कुल ये किलिंग्स नहीं होनी चाहिए थी। और अभी रिसेंटली मीटिंग के अंदर भी यहाँ पर इसका कंडेम देखने को मिला है, मतलब कि इसकी आलोचना वगैरह की गई है। आगे बात करते हैं और भी ऑफिशियल ट्वीट्स देखोगे तो हमने देखा कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ने किस प्रकार से जवाब दिया है ना इस मीटिंग के अंदर। अब उसके बाद आप देख पाओगे हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी यहाँ पर ये करके आए हैं, ठीक है। अब इस मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर ने क्या बोला मैं आपको समझाता हूँ।
जब यहाँ पे टू प्लस टू मीटिंग चल रही थी तो आपने ये देखा क्या क्या सारी सिचुएशन हुई, ऑयल को लेकर क्या डिस्कशन हुआ। अब बात करते हैं यहाँ पर डिफेंस के मामले में जब बात आती है तो मतलब है तो वो अमेरिका ही, अमेरिका ने सोचा क्यों ना चलो जब India आया है तो क्यों ना यहाँ पर ट्रेड कर लिया जाए, व्यापार कर लिया जाए। तो व्यापार करने की सोची गई, तो अमेरिका ने यहाँ पर एक ऑफर रख दिया कि आप लोग परचेस कर लो यहाँ से सामान, जो भी यहाँ पर हथियार वगैरह है वो सब परचेस कर लो यहाँ पर अमेरिका से। लेकिन उसके रिस्पॉन्स में डिफेंस मिनिस्टर बोलते हैं कि देखो यहाँ पर हम लोग अभी हथियार परचेस नहीं करेंगे और परचेस करना भी है तो फिर हम लोग यहाँ पर एक चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे हैं, वो है make in India defence equipments के ऊपर। तो make in India defence equipments के ऊपर पूरी तरह से फोकस किया जा रहा है, ये ऐसा हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने बोला, बोला कि अपनी कंपनी से बातचीत करवा दो और उसके बाद यहाँ पर अगर वो लोग तैयार हैं India के अं-, India के अंदर आकर उन वेपन्स को बनाने के लिए तो, तो सही है, क्योंकि India के अंदर आएंगे उन हथियार को बनाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। ठीक है, अब हथियार बनाए जाएंगे India के अंदर तो उससे यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन यानी रोजगार वगैरह तो यहाँ पर जनरेट होगा ही होगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर इसके अंदर मीटिंग के अंदर हमारे डिफेंस मिनिस्टर की साइड से आपको ये स्टेटमेंट देखने को मिल जाएगा। अब उसके बाद ये सारी बातें होने के बाद इस टू प्लस टू मीटिंग के अंदर और भी डिस्कशन होता है। ठीक है, अब क्वेश्चन पूछा जाता है अमेरिका से कि देखो आज के टाइम पर रशिया लगातार यूक्रेन पर अटैक कर रहा है, उसके बावजूद भी भारत ने एस फोर हंड्रेड मिसाइल सिस्टम की डील कर रखी है, हम लोग एस फोर हंड्रेड मिसाइल को परचेज कर रहे हैं भारत से, तो क्या India के ऊपर कोई सैंक्शन लग सकते हैं? तो यहाँ पर आप कह सकते हो यूएस की साइड से स्टेटमेंट आया है नहीं, we have not made determination potential sanction on waiver under CAATSA law, Blinken on CAATSA law on buying S four hundred from Russia. ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे सैंक्शंस लगाने के बारे में कहीं से कहीं तक चर्चा नहीं की गई है, कोई सैंक्शन हमारे ऊपर नहीं लगने वाले हैं, चाहे वो हम लोग एस फोर हंड्रेड परचेज कर रहे हैं, चाहे हम लोग ऑयल परचेज कर रहे हैं, क्योंकि आज के टाइम पर रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा मैटर करते हैं इन सारी सिचुएशन में। I hope आप लोग को यहाँ पर ये काफ़ी अच्छे समझ में आ चुका है। ठीक है, क्लियर हुआ। जो भी यहाँ पर इस मीटिंग के अंदर डिस्कशन हुआ था वो सारी बातें मैंने आपको एक ऑथेंटिक वे में समझाई हैं, सारे यहाँ पर ट्वीट्स दिखाएं, ऑफिशियल ट्वीट्स दिखाएं, प्लस यहाँ पर आर्टिकल्स वगैरह आप लोगों को दिखाकर समझा दिया है। अभी इसके लेकर आगे डिस्कशन हुआ, इस वजह से मैंने मतलब कल इसके बारे में एक वीडियो बनाने वाला था अलग से, ठीक है, तो इसके बारे में काफ़ी रिसर्च मैंने कर रखी थी, फिर मैंने सोचा यार चलो कल ही पढ़ लेंगे, ठीक है, वैसे तो फिर उसके बाद मैंने आज के लिए रखा। बाकी मैंने कुछ क्वेश्चंस लगाए हुए हैं, इनको मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर ग्यारह बारह मिनट हो चुके हैं वीडियो को चलते चलते। और एक चीज़ और है, आप लोग यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखना कि आज का वीडियो थोड़ा सा लेंदी होने वाला है यार, है ना, और सपोर्ट करना इसको लेकर। बाकी मैं आपको ये क्वेश्चन जो दिखा रहा हूँ वो अभी रिसेंटली सी डी एस का एग्जाम हुआ है। सी डी एस के एग्जामिनेशन में, क्योंकि मैंने ये वाले क्वेश्चन आपके साथ डेली Current Affairs के वीडियो में डिस्कस कर रखे थे, बट उसके बाद ही बहुत सारे मेरे पास मैसेजेस कमेंट्स आए थे कि सर एक बार यहाँ पर, अ, The Hindu के वीडियो में बता दो कि कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे। तो आप सी डी एस में देख पाओगे क्वेश्चन हमारे वीडियो से डायरेक्टली आए, और एक नहीं बहुत सारे क्वेश्चंस जैसे कि एम जी नरेगा के बारे में ना काफ़ी बार आप लोगों को पढ़ाया है, तो एम जी नरेगा के बारे में पूछा गया, तो आप लोग इसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दोगे, ठीक है। आंसर मैं नहीं बताऊंगा, अदरवाइज वीडियो और लंबा हो जाएगा। तो एम जी नरेगा के बाद यहाँ पर आप देख पाओगे इमरजेंसी प्रोविजंस को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया। इमरजेंसी प्रोविजन मैंने आपको थोड़े दिन पहले ही पढ़ाए, यहाँ पे आप देख पाओगे सारे इमरजेंसी पढ़ाए थे, है ना। इनफैक्ट थंबनेल भी मैंने लगाया था इंदिरा गांधी जी के ऊपर और पूरा का पूरा यहाँ पर चार्ट बनाया था, आपको याद होगा। तो ये जो इमरजेंसी प्रोविजंस को लेकर सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया कि भाई ये जो ऑप्शन है इसमें से कौन सा इमरजेंसी के अंदर मेंशन नहीं है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे हमने तो पढ़ा है तीन प्रकार की इमरजेंसी होती है, नेशनल, स्टेट और फाइनेंशियल। उसके बाद हेल्थ वाला यहाँ पर मेंशन नहीं है, तो करेक्ट आंसर डी हो गया। उसके बाद यहाँ पर एक क्वेश्चन ये पूछा गया, which, which one of the following item is not covered under GST. इसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दो, पॉज कर करके कमेंट सेक्शन में दो, क्योंकि ये सब कुछ डिटेल से पढ़ चुके हैं। ब्रिक्स को लेकर यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया, ब्रिक्स आखिरकार क्या है, ब्रिक्स एक फाइव न्यूक्लियर पावर है या फिर यहाँ पर आप देख पाओगे इसके बारे में स्टेटमेंट दिए गए हैं। ब्रिक्स के अंदर पता होगा काफ़ी बार मैंने आप लोगों को पढ़ा रखा है, ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। उसके बाद एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया वीरशैवा मूवमेंट इन कर्नाटका को लेकर। अभी रिसेंटली मैंने एक थंबनेल लगाया था जहाँ पर मैंने आपको बताया था कि तालिबान ने जो बलिया हमारे बमियान बुद्धा स्टैचू है उनको डिस्ट्रॉय कर दिया है। वहाँ पर मैंने वॉकिंग गॉड के बारे में पढ़ाया था, आपको पता होगा, वो चर्चा में थे, ठीक है, उनकी बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया गया था। तो यहाँ पर आप कह सकते हो उसी समय मैंने आपको पढ़ाया था कि जो ये वीरशैवा मूवमेंट है कर्नाटका के अंदर, इसके फाउंडर बसवाना साहब हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर आपको फेडरलिज्म के बारे में काफ़ी बार पढ़ा रखा है। यहाँ पे बताया गया इंडियन फेडरलिज्म का जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है इसमें से एक एक पॉइंट ऐसा है, एक ऑप्शन ऐसा है जो कि इंडियन फेडरलिज्म का कैरेक्टरिस्टिक फीचर नहीं है, ठीक है, ये आप लोग इसका आंसर दे सकते हो। उसके बाद एफडीआई के बारे में बताया गया, डायरेक्टली मैंने टेलीग्राम पर शेयर कर रखा है foreign direct investment versus foreign portfolio investment, ठीक है, तो आप लोग देख पाओगे इसका आंसर बहुत आराम से आप देख सकते हो। यूनिकॉर्न कंपनी के बारे में मैंने कितनी बार पढ़ाया, आपसे कई बार पूछा भी है यूनिकॉर्न कंपनी कितनी है भारत के अंदर, मैंने आपको बताया कि यूनिकॉर्न कंपनी की वैल्यू कितनी होती है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि एक पहला ऑप्शन दिया गया है एक प्राइवेटली स्टार्टअप है, कंपनी है जिसकी वैल्यू एक बिलियन डॉलर से ऊपर होती है, तो इसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग दोगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, रिसेंटली एक मिडिल ईस्ट क्वाड बनाए, एक तो क्वाड हमारा नॉर्मल वाला, ये तो आपको पता होगा, इंडिया, यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया वाला। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे एक और क्वाड बना था जिसके बारे में मैंने आपको पढ़ा रखा है। तो इंडिया के साथ साथ यहाँ पर बाकी तीन कंट्रीज कौन कौन सी है जिन्होंने यहाँ पर मिडिल ईस्ट क्वाड बनाया है। उसके बाद अगले क्वेश्चन मतलब छियालीस के बाद सैंतालीसवां ही क्वेश्चन यहाँ पर पिनाका के बारे में दिया गया। पिनाका के बारे में मैंने आज के मॉर्निंग के करंट अफेयर के वीडियो में पढ़ाया और इससे पहले ही पढ़ाया था, दिसंबर के मंथ में पढ़ाया था। इनफैक्ट सत्रह दिसंबर को मैंने आपको पढ़ाया था पिनाका के बारे में, आप लोग वीडियो देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे एक आर्टिकल है इंडिया बांग्लादेश के बारे में चर्चा की गई, लिबरेशन वॉर के बारे में काफ़ी बार मैंने पढ़ाया इसके बारे में, मैत्री दिवस के बारे में पिछले साल दिसंबर में पढ़ाया था, ठीक है। तो ये सारे आर्टिकल्स वो हैं जो कि काफ़ी चर्चा है, हमने काफ़ी बार डिस्कशन कर रखा है, तो इसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में देते रहना। साथ ही साथ ये आप देख पाओगे बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो एक चीज़ देखो, 46, 47, 48 ये सारे क्वेश्चन लाइन्स हैं, 49, ठीक है, ये चार पांच क्वेश्चन तो लाइन से आ गए थे। इंडिया ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है कि हम लोग छः लाख A K two zero three rifles की मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, वो कौन से देश के साथ में मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, ये क्वेश्चन सिंपल सा पूछ लिया गया था। आपको पता होगा काफ़ी बार मैंने इंडिया रशिया के रिलेशंस आपके साथ डिस्कस कर रखे हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन में पूछा गया इंडिया का जो मेडन ह्यूमन स्पेस मिशन है ये लॉन्च किया जाएगा 2023 के अंदर में, इसका नाम क्या होने वाला है आपको पता होगा, मैंने बताया है काफ़ी अच्छे से। और इसके बाद मैंने आपको ये रोबोट का पिक्चर शेयर किया था, ठीक है। पहले हम लोग डेमो भेजेंगे, फिर उसके बाद एक और डेमो रहेगा, फिर उसके बाद हम लोग फाइनली अपने मिशन को भेजेंगे। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में क्वेश्चन पूछा गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में सारे नोट्स टेलीग्राम पर पड़े हुए हैं, क्योंकि ये हमारे बहुत पहले के नोट्स हैं, बीच में तो डिलीट कर दिए थे मैंने, लेकिन उससे पहले मैंने पढ़ा रखा है, ठीक है। पूछा गया which one of the following statement with regard to the election commission is not correct. तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दोगे। उसके बाद यहाँ पे पूछा गया जो पार्ट फोर है हमारे संविधान का, ठीक है, यहाँ पर आप देख पाओगे फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में मेंशन किया गया है, लेकिन बताना यह है कि इन ऑप्शन में से एक ऑप्शन ऐसा है जो कि हमारी फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है, ठीक है। तो आप लोग इसका सही आंसर दे सकते हो, क्योंकि फंडामेंटल ड्यूटी का पूरा चैप्टर बताया मैंने आपको, लक्ष्मीकांत का चैप्टर पढ़ा दिया था, चार पाँच पेज थे उसके अंदर, जब एक बार फंडामेंटल ड्यूटी चर्चा में आया था, ये अभी एक महीने पहले की बात है। उसके बाद टेन डिग्री चैनल के बारे में पढ़ाया, यूपीएससी ने प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन पूछा था, टेन डिग्री चैनल क्या होता है, मैंने आपसे अभी थोड़े दिन पहले प्रीवियस ईयर में पूछा था, है ना। तो जो टेन डिग्री चैनल है वो क्या, मतलब किन किन एरिया को डिवाइड करता है। उसके बाद अगले क्वेश्चन में यहाँ पर रिट्स के बारे में पूछ लिया गया, ठीक है, जिसका एक मतलब you may have the body करके रिट है, वो कौन सी रिट है, हैबियस कॉर्पस, मैंडमस, सर्शियोररी या क्वो वारंटो है। तो आप लोग यहाँ पर इसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। रिट को लेकर मैंने पूरा पिक्चर शेयर कर रखा है आपके साथ टेलीग्राम पर, आप लोग इसके बारे में सर्च करोगे आपको मिलेगा पिक्चर, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि यहाँ से तीन चार महीने पहले डिस्कस करी गई थी। और यहाँ पर आप क्या कह सकते हो कि जो बीच में तीन चार महीने रहे हमारे, है ना, इसके अंदर जो भी नोट्स वगैरह शेयर किए थे वो सब मैंने डिलीट कर दिए थे, लेकिन उससे पहले के नोट्स अवेलेबल हैं, सर्च करोगे तो आपको मिल जाते हैं वो, तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। उसके बाद आखिरी क्वेश्चन पूछा गया which one of the following states union territories has the highest percentage of forest area. तो कौन सा यहाँ पर स्टेट या यूनियन टेरिटरी है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा आपको फॉरेस्ट कवर देखने को मिलेगा, तो इसका आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन बताना है। ये वो क्वेश्चंस है जो कि लाइन टू लाइन कवर करे गए हैं, बाकी बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जो कि हमने दूर से यहाँ पर छू रखे थे, उनको भी सॉल्व कर सकते थे, वो क्वेश्चन मैंने ऐड ही नहीं करे। तो आई होप आप लोग इन सभी क्वेश्चंस का आंसर दोगे। तो आपकी डिमांड थी इसको लेकर आओ, इसी वजह से मैंने यहाँ पर ये बताया। चलो स्टार्ट करेंगे डिस्कशन को। ये हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल है The Hindu पर, पेज नंबर वन पर इस आर्टिकल को दिया गया। यहाँ पर रिटेल इन्फ्लेशन के बारे में चर्चा की गई है। इस पीपीटी को मैं इंप्रूव कर दूंगा और ज़्यादा, ठीक है, और ज़्यादा बेहतरीन बना दूंगा। बट यहाँ पे आप देख पाओगे जो रिटेल इन्फ्लेशन है, रिटेल इन्फ्लेशन अभी सात परसेंट के आसपास देखने को मिला है, मतलब कि जो महंगाई है वो लगातार इंक्रीज हो रही है। यहाँ पर आप देख पाओगे रिटेल इन्फ्लेशन एक्सेलरेट हो चुका है, लगभग सिक्स पॉइंट 6.95% से मार्च के महीने में। तो यहाँ पर लगातार हम लोग देख पाएंगे महंगाई बढ़ रही, खासकर फूड प्राइसेस के मामले में महंगाई बहुत ज़्यादा उच्च स्तर पर पहुँच चुकी है। अगर हम लोग उसको फरवरी से कंपेयर करें तो फरवरी से भी ज़्यादा आज के टाइम पर महंगाई पहुँच चुकी है। इनफैक्ट आपको पता होगा हमारा टारगेट है, India का जो यहाँ पर टारगेट है वो 6% का है, ठीक है। हमने यहाँ पर टारगेट क्या कर रखा है, फोर प्लस माइनस टू का यहाँ पर हमने टारगेट कर रखा है ना। फोर प्लस माइनस टू मतलब ये हमारा इन्फ्लेशन रहना चाहिए, मतलब कम से कम यहाँ पर 2% और ज़्यादा से ज़्यादा 6%, इससे ज़्यादा इंक्रीज नहीं होना चाहिए। लेकिन आप देख पाओगे इन्फ्लेशन 7% तक जा रहा है, 7% के आसपास पहुँच रहा है, six point nine nine five percent के आसपास पहुँच चुका है। तो ये महंगाई लगातार इंक्रीज हो रही है, है ना। ये इस आर्टिकल के अंदर बताया गया। प्लस ये ग्राफ दिया गया था, मैंने ग्राफ का पिक्चर लगा दिया यहाँ पर। देखो जो रिटेल इन्फ्लेशन है वो पिछले 17 महीने में अभी बहुत ज़्यादा हाई पहुंच चुका है। मार्च के महीने में था, उसके बाद आप देख पाओगे इस प्रकार से थोड़ा सा उठा। ये 2020 के अंदर था इन्फ्लेशन, 2021 में और ज़्यादा हो गया था कोविड की वजह से, फिर यहाँ पर डाउन आया, चीज़ें रिकवर हो रही थी। देन उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाओगे मार्च 2022 में ये अपने आप में एक ज़्यादा ऊंच पर पहुँच चुका है, ठीक है। अब ये पढ़ा, अब आपको पता होगा जब भी मैं आप लोगों को इन्फ्लेशन पढ़ाता हूँ तो कुछ एक्स्ट्रा नोट्स कवर करवाता हूँ, जैसे कि इन्फ्लेशन बता दिया, इन्फ्लेशन के कॉजेज बता दिए, इन्फ्लेशन सीपीआई और डब्ल्यूपीआई क्या होता है, तो वो सारे एक्स्ट्रा नोट्स मैंने इसी में ऐड कर दिए, आपको ये फायदा मिलने वाला है। बाय द वे सारी चीज़ें हुई क्यों हैं, देखो यहाँ पर हुई क्यों है, क्योंकि आपको पता होगा रिसेंटली एक टेलीग्राम चैनल अपना डिलीट हुआ है कॉपीराइट इशूज़ की वजह से। तो यहाँ पर मैंने कोशिश करी थी कि The Hindu एडिशन से डिस्कशन करूँ इस चीज़ को लेकर, तो मेरा डिस्कशन हुआ। तो देखो यार यहाँ पर ये चीज़ें अलाउ नहीं होती हैं कि डायरेक्टली हम लोग पीडीएफ का यूज़ वगैरह कर सकें, बट यहाँ पर फिर भी हम लोग पिक्चर्स वगैरह का यूज़ कर रहे हैं, वो ज़्यादा बेहतरीन इसको बनाने के लिए। बाकी मैं और भी यहाँ पर डिस्कशन वगैरह कर कर और भी अच्छे से चीज़ों को रिजॉल्व करके आगे कोशिश करूँगा कि चीज़ें और अच्छे से मैनेज हो जाएँ। बट आज के लेक्चर के अंदर डेफिनेटली बहुत मेहनत लगी है और आप कह सकते हो सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड कर दी हैं। सबसे बड़ी बात, आप इन सारी चीज़ों को आराम से कॉपी पेस्ट कर पाओगे। डाउनलोड कर लेना इस पीपीटी को, मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा। सब चीज़ कॉपी पेस्ट कर पाओगे और कॉपी पेस्ट भी नहीं कर पाओगे तो आपको सारे एक्स्ट्रा नोट्स मिल जाएंगे। प्लस मैं टेलीग्राम पे इस प्रकार से शेयर करूंगा कि आप लोग पीडीएफ डाउनलोड ना भी करो, वहाँ पे पड़ी रहेगी तो भी आपको हेल्प मिलेगी। मतलब कि आपको कोई टॉपिक अचानक से पढ़ना है तो आप टेलीग्राम पर सिर्फ सर्च करोगे और आपके पास वो पीपीटी ओपन हो जाएगी और आप इसमें से वो पढ़ सकते हो। मैं ऐसा सिस्टम कर दूंगा, ठीक है। तो मैं आपको बता दूंगा इसके बारे में क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है, आगे। बट जब हम लोग एक्स्ट्रा नोट्स में कवर करते हैं इन्फ्लेशन के बारे में, तो इन्फ्लेशन क्या है? तो इन्फ्लेशन सिंपल सी डेफिनेशन है, rise in the price of goods and services. मतलब जो भी हमारा कॉमन यूज़ वाले सामान है उसके अंदर जो भी दाम है उनके वो बढ़ जाना, वो हमारी महंगाई कहलाती है। अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है जो कि प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन्फ्लेशन को भारत के अंदर मेजर कौन करता है? तो इन्फ्लेशन India में मेजर किया जाता है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट अथॉरिटी के थ्रू, ये आप लोग यहाँ पर ध्यान रखना। फिर उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाओगे India के अंदर इसके लिए एक स्पेसिफिक तरीके से बॉडी बना रखी है जिसका नाम है ministry of statistics and programme ये है, ठीक है। Ministry of statistics and programme जो है यही बेसिकली यहाँ पर सारे इन्फ्लेशन को मेजर करने का काम करता है। बाकी अगर हम लोग बात करें भारत के अंदर जो इन्फ्लेशन है इसको दो प्रकार से मेजर किया जाता है, ये तो आपको पता ही होगा। डब्ल्यू पी आई मतलब होलसेल प्राइस इंडेक्स, सी पी आई मतलब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, है ना। तो ये हमने डिस्कस किया। W P I C P I क्या होता है आगे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले ये और जान लो जो ये महंगाई होती है इसके पीछे कारण क्या है। कारण काफ़ी सारे हैं। डिमांड पुल इन्फ्लेशन देखने को मिल सकता है, ठीक है। जब यहाँ पर आप कह सकते हो कि डिमांड पुल इन्फ्लेशन के अंदर जब एग्रीगेट डिमांड होती है इकॉनमी के अंदर वो सप्लाई से ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। डिमांड बढ़ गई, सप्लाई बहुत ज़्यादा कम है, तो इससे यहाँ पर क्या होता है, महंगाई बढ़ जाती है। उसके बाद कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन आता है, मतलब क्या होता है जब प्रोडक्शन के अंदर मान लो एक चीज़ है जिसका प्रोडक्शन हो रहा है, पहले यहाँ पर दो रुपये का प्रोडक्शन हो रहा था, अब चार रुपये का प्रोडक्शन हो रहा है, तो ये मार्केट में और महंगा उतरेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है जब वो बढ़ जाती है तो वो कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन कहलाता है। उसी प्रकार से एक आता है बिल्ट इन इन्फ्लेशन। इसके अंदर क्या होता है, जो ये वर्कर्स हैं वो यहाँ पर एक्सपेक्ट करते हैं कि जो उनकी सैलरीज है, ठीक है, या फिर जो उनको मजदूरी मिल रही है वो बढ़ जाए। जैसे जैसे यहाँ पर प्राइस बढ़ रहे हैं गुड्स और सर्विसेज के, वैसे वैसे इनकी सैलरीज बढ़ जाएँ, तो हमारा वो बिल्ट इन इन्फ्लेशन के अंदर आ जाता है, ठीक है। क्लियर हुआ? तो ये सारे यहाँ पर आपको कॉजेज देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद सीपीआई और डब्ल्यूपीआई क्या होता है ये आप लोग देख पाओगे। मैंने सारी चीज़ें एज इट इज़ मतलब टेलीग्राम से स्क्रीनशॉट खाट मतलब क्लिक करके लगा दिया है, तो आपको एज इट इज़ सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। सीपीआई के बारे में बात करें, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बारे में, तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को देखो हमेशा ध्यान रखना, इसके लिए एक अलग से बॉडी है। इस इंडेक्स को रिलीज करता है हमारा नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। अब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर क्या होता है, हम लोग महंगाई को तो देखते हैं, लेकिन कौन से प्रोडक्ट की जो हमारे कमोडिटीज़ और मतलब कि आप कह सकते हो कि जो कि एसेंशियल प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि मेडिकल केयर, एजुकेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स, जो कि हम लोग इंडियन कंज्यूमर्स अपने यूज़ के लिए डेली बेसिस के लिए हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप कह सकते हो इन चीज़ों के अंदर जो भी प्राइसेस हैं वो बढ़ रहे हैं, कम हो रहे हैं, उनका मेजरमेंट हमारा जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर आता है। सीपीआई यहाँ पर इस चीज़ को कैलकुलेट करता है। लेकिन सीपीआई के अंदर अगर हम लोग बात करें तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, इसके चार प्रकार होते हैं। एक होता है सीपीआई फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर, दूसरा सीपीआई फॉर एग्रीकल्चरल लेबरर, तीसरा सीपीआई फॉर रूरल लेबरर और चौथा सीपीआई रूरल अर्बन कंबाइंड, ठीक है। ये आप देख पाओगे अलग-अलग सेक्टर के लिए अलग-अलग यहाँ पर इस प्रकार से सीपीआई देखने को मिलता है। इसमें से एक और बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिसमें से आप देख पाओगे जो चार प्रकार के हमारे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हैं, इनमें से जो पहले तीन वाले आपको देखने को मिलते हैं, ये पहले इन, इन पहले तीन वालों को कौन तैयार करता है, लेबर ब्यूरो, जो हमारी ministry of labour and employment है वो। और जो चौथा वाला है इसको कंपाइल किया जाता है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के through in the ministry of statistics and programme implementation. Clear हुआ? बाकी सीपीआई का बेस ईयर आपको 2012 देखने को मिल जाता है। 2012 के कंपैरिजन में हम लोग आगे के जितने भी हमारी इन्फ्लेशन उन सबको मेजर करते हैं, उन सबको देखते हैं, उन सबको कंपेयर करते हैं।
तो ये सीपीआई हो गया। सीपीआई मतलब जो भी यहाँ पर हम लोग कंज्यूमर्स अपना सामान यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, डेली बेसिस पर medical medical care, education, electronics, इनके प्राइसेस के अंदर जो भी चेंजेस आ रहा है वो यहाँ पर सीपीआई कैलकुलेट करता है। उसके बाद जो आता है डब्ल्यूपीआई मतलब wholesale price index. Wholesale price index आपको नाम से पता चल रहा है यहाँ पर होलसेल का सामान मतलब कि बल्क में होगा। तो यहाँ पर क्या होता है, ये बेसिकली उन चेंजेस को मेजर करता है जहाँ पर जो भी सामान खरीदा बेचा जा रहा है लेकिन बल्क में, ठीक है, जहां बिजनेसेस के अंदर यहाँ पर ट्रेड चल रहा है, होलसेल बिजनेसेस के अंदर यहाँ पर काम चल रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी है यह है कि सीपीआई को रिलीज करता है एनएसओ मतलब नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, और डब्ल्यूपीआई को पब्लिश किया जाता है office of the economic adviser यानी ministry of commerce and industry की तरफ से। तो दोनों की मिनिस्ट्रीज अलग अलग हैं, ध्यान रखना, क्वेश्चन बनते रहते हैं। जो बेस ईयर है डब्ल्यूपीआई का ये 2004-5 हुआ करता था, इसको भी यहाँ पर रिवाइज करके 2011-12 कर दिया गया 2017 में। तो CPI versus WPI I hope आप लोग समझ गए होंगे, नहीं समझ पाए हो तो ये पिक्चर भी मैंने लगा दिया है, या आप लोग देख पाओगे। डब्ल्यूपीआई के अंदर हमने देखा होलसेल लेवल पर प्राइस को देखा जाता है और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर रिटेल लेवल पर। और अभी हम लोग आर्टिकल के अंदर कौन से महंगाई की बात कर रहे हैं, रिटेल इन्फ्लेशन के बारे में ही चर्चा कर रहे हैं, ठीक है, जो कि हम लोग डेली बेसिस पर कमोडिटी को यूज़ करते हैं। बाकी कौन कौन इसको पब्लिश करता है ये बता दिया। सबसे बड़ी बात आपको ये भी ध्यान रखना है, होलसेल प्राइस इंडेक्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ गुड्स के प्राइसेस को मेजर किया जाता है, लेकिन कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर गुड्स और सर्विसेज दोनों के प्राइसेस को मेजर किया जाता है। क्लियर हुआ? चलो अब बाकी कौन कौन से आइटम्स वगैरह आते हैं वो खास बातें नहीं है, इसको आप लोग रीड भी कर सकते हो, बाकी आपको ये प्रोवाइड करवा ही दिया जाता है। अब हम लोग अपने एडिटोरियल डिस्कशन पर आएंगे। देखो इस आर्टिकल के बाद और भी बहुत सारे छोटे छोटे आर्टिकल है, वो मैं आपको एडिटोरियल के बाद बताऊंगा कौन कौन से आर्टिकल है, उनको हम लोग अभी थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। वहाँ पर ही मैंने सारे एक्स्ट्रा नोट्स वगैरह लगा रखे हैं, जो भी मैं आपको स्पेशल नोट प्रोवाइड करवाता हूँ। फिलहाल पहले हम लोग एडिटोरियल डिस्कशन देखेंगे, और एडिटोरियल से पहले आप लोग के लिए एक मेंस का क्वेश्चन, जैसा कि हम लोग रेगुलर बेसिस पर एक मेंस का क्वेश्चन ले रहे हैं। तो मेंस का क्वेश्चन यहाँ पर यह है, discuss the unemployment scenario of India, what measures can be taken to tackle this unemployment wave. ठीक है, अब यहाँ पर बेरोजगारी का सिनेरियो भारत के अंदर क्या देखने को मिलता है, प्लस हम लोग यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें लेकर चल सकते हैं जिससे कि जो ये बेरोज़गारी है ये हम लोग यहाँ पर ख़त्म कर सकें, इसकी लहर से निपटने के लिए हम लोग क्या-क्या उपाय ले सकते हैं वो यहाँ पर आपको लिखना है ढाई सौ शब्दों में। अब लिखने के बाद ये आंसर आपको कहाँ पर सबमिट करना है, सिंपल टेलीग्राम पे जाना, Deepak Yadav Education टाइप करना, आंसर राइटिंग वाला ग्रुप मिलेगा, वहाँ पर आपको जितने भी मैसेजेस मिलेंगे उसके नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा कमेंट का, ठीक है, उस पर क्लिक करना, वो उसके बाद आपको वो अलग पेपर पर लेकर जाएगा, अलग पेज पर आप जाओगे तो वहाँ पर आप लोग अपने पिक्चर वगैरह शेयर कर सकते हो, तो वहाँ पर आप लोग अपना लिख कर मेरे साथ पिक्चर शेयर कर देना। उस ग्रुप में काफ़ी सारे लोग जुड़े हुए हैं जो कि आपस में आंसर को रिव्यू करते रहते हैं। क्लियर हुआ? तो आपसे यहाँ पर डेली मेन्स आंसर राइटिंग भी चलती रहती है, आपको यहाँ पर डेफिनेटली काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। सबसे बड़ी बात, मैं आपसे वही वाले मेंस क्वेश्चन पूछ रहा हूँ जो कि डेफिनेटली आपको हेल्प करने वाले हैं।
तो हमारा आज का पहला एडिटोरियल आपको ये देखने को मिलेगा। एक लेंदी सा आर्टिकल है लेकिन बहुत ज़बरदस्त इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। ये आपको प्रीलिम्स और मेंस दोनों में हेल्प करेगा, ठीक है। यहाँ पे बात की गई है ट्राइबल पीपल के बारे में। देखो, जो ट्राइबल मैन है उनको जेल में डाल दिया जाता है अंडर द पोक्सो एक्ट। तो वो पोक्सो एक्ट के अंदर में जेल में क्यों डाल दिया जाता है, इसमें काफ़ी सारी कमियां देखने को मिलती हैं, वो ऑथर ने मेंशन किया है। ऑथर ने लास्ट में यहाँ पर ये भी बोला, ऑथर यहाँ पर कौन है, ये बेसिकली एक एडवोकेट है at the Madras high court. इनका कहना यह है ये चीज़ें रुकनी चाहिए, पोक्सो एक्ट के अंदर बदलाव होना चाहिए, अदरवाइज ट्राइबल लोग काफ़ी हद तक परेशान हो रहे हैं आज के टाइम पर। और इसी पूरे सिनेरियो के ऊपर जो भी मैंने आपको बताया है कि ट्राइबल पीपल को अनइंटेंशनली अरेस्ट कर लिया जाता है, तो उसके ऊपर पूरी एक मूवी बनी हुई है, जिस मूवी का पिक्चर यहाँ पर आप देख पाओगे ऑथर ने यूज़ किया है इस एडिटोरियल में, मैं आपको वो बताऊंगा। तो इस एडिटोरियल का नाम क्या है, branded a criminal for the following custom, ठीक है। अब यहाँ पर ट्राइबल पीपल है, अपने कस्टम को जो फॉलो वगैरह कर रहे हैं, वो चीज़ें फॉलो कर रहे हैं अपने हिसाब से, अपने कस्टम्स के हिसाब से चल रहे हैं, तो उसके बावजूद भी यहाँ पर इनको अरेस्ट कर लिया जाता है, वो चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई हैं। इसके ऊपर ये फिल्म भी बनी हुई है जिसका नाम इंजा है, इसके बारे में आगे चर्चा होगी। तो स्टार्ट करते हैं एडिटोरियल को। यहाँ पे आप देख पाओगे जितने भी पॉइंट्स है वो सब मैंने यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दिया, आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। बाकी आप लोग जब पीपीटी डाउनलोड करोगे तो आपको ये भी बहुत अच्छे से दिखेगा, आर्टिकल भी बहुत अच्छे से क्लियरली दिखेगा, प्लस यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया गया है तो ये भी अच्छे से दिखेगा, Important Notes वगैरह भी अच्छे से दिखेंगे। यहाँ पे बात की गई है जो नीलगिरिस डिस्ट्रिक्ट है Tamil Nadu का, यहाँ पे हमने देखा है आपको देखने को मिलेगी काफ़ी सारी ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है। ट्राइबल कम्युनिटीज़ अलग अलग प्रकार की यहाँ पर पाई जाती हैं Tamil Nadu के नीलगिरिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर। वो कम्युनिटीज़ के अंदर कौन कौन सी कम्युनिटीज़ हैं, तोडास हैं, कोटास है, इरुलास, पनियास और कतुनेकास और उसके बाद कुरुम्बास। ये अलग अलग कम्युनिटी आपको देखने को मिलती है। इनके अलग अलग प्रैक्टिसेस, कल्चर, सेरेमनीज देखने को मिलेंगी। और आपको पता है जो ट्राइबल पीपल हैं ये यहाँ पर कुछ इस प्रकार से अपने कस्टम्स को प्रैक्टिस करते हैं जो कि यहाँ पर सिविलाइज सोसाइटी को पसंद नहीं आते या फिर सिविलाइज सोसाइटी यहाँ पर उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाती है। जैसे कि ट्राइबल पीपल के अंदर चाइल्ड मैरिज की प्रैक्टिस आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे बहुत ज़्यादा कॉमन देखने को मिलती है। और ऐसी काफ़ी सारी और भी प्रैक्टिसेस होती हैं जिसकी वजह से क्या होता है जो ट्राइबल पीपल हैं इनको अनइंटेंशनली जेल में डाल दिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो जेल में क्यों डाल दिया जाता है, वो भी मैं आप लोग को आगे बताऊंगा। अब जेल में डालने के बाद, अरे यार एक स्लाइड मैंने लगाई थी, एक स्लाइड मुझसे डिलीट हो गई लग रहा है, आज मुझे नया नया काम किया ना मैंने तो एक स्लाइड डिलीट हो गई, लेकिन कोई बात नहीं, अपने पास आर्टिकल भी तो है, आर्टिकल से डिस्कस कर लेंगे, है ना। तो हर चीज़ का यहाँ पर सोल्यूशन तो है ही यार। चलो यहाँ पर थोड़ा सा बस खाली इतना ही यहाँ पर स्लाइड जो है मेंशन हुआ है इतने एरिया की। तो यहाँ तक हमने समझ लिया कि क्या हो रहा है, अपने कस्टम्स को फॉलो कर रहे हैं और उसके वजह से भी यहाँ पर जेल में जाना पड़ रहा है। बाकी यहाँ पे बताया गया, देखो इसके पीछे आपको पोक्सो एक्ट देखने को मिलेगा। पोक्सो मतलब protection of children from sexual offence act. मतलब कि क्या होता है कि बच्चों को सेक्सुअल ऑफेंस से बचाने के लिए इस एक्ट को लाया गया था। कब लाया गया था? साल 2012 के अंदर में। तो ये आप लोग ज़रूर ध्यान रखना। क्लियर हुआ? फिर उसके बाद बताया गया, अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो होता क्या है, इस एक्ट के अंदर एक प्रोविजन डाला गया है। वो प्रोविजन क्या है, जहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कर्जा ना यहीं पे लिखा हुआ है। एक प्रोविजन, ये प्रोविजन इसके अंदर यह है इस लॉ ने मैंडेट कर रखा है कि देखो जो भी हॉस्पिटल्स होंगे वो हॉस्पिटल क्या करेंगे, पुलिस स्टेशन को जानकारी देंगे। वो जानकारी कौन सी होगी, जब उस हॉस्पिटल के अंदर कोई गर्ल जो कि जिसकी उम्र 18 साल से कम है उसको एडमिट किया जाता है उसकी डिलीवरी के लिए, ठीक है। अब डिलीवरी के लिए एडमिट किया जा रहा है मतलब कि यहाँ पर आप कह सकते हो 18 साल से कम उम्र में शादी हो चुकी है, अब डिलीवरी के लिए उसको एडमिट किया जा रहा है, तो वो जो जानकारी हॉस्पिटल्स के पास में है वो हॉस्पिटल वो जानकारी किसको देगा, पुलिस स्टेशन को देगा। ये यहाँ पर प्रोविजन इस पोक्सो एक्ट के अंदर में है। अब इससे क्या होगा, जो यहाँ पर पुलिस अथॉरिटीज़ हैं वो क्या करेंगी, वो यहाँ पर आप कह सकते हो कि रजिस्टर कर देंगे एक एफ I R. Obvious ही बात है, जो भी इस प्रेगनेंसी के पीछे होगा, इस प्रेगनेंसी का रिस्पॉन्सिबल होगा, उसके प्रति यहाँ पर एफ I R जारी कर देगी पुलिस। तो आप लोग देख पाओगे ये यहाँ पर बताया गया। और इससे पहले मैंने आपको बताया कि ट्राइबल पीपल के अंदर जो चाइल्ड मैरिज है वो कॉमन है, ठीक है, वो अपने कस्टम्स को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद जो पोक्सो एक्ट है वो यहाँ पर उनके कस्टम्स के अगेंस्ट में चला जाता है, यहाँ पे बताया गया। तो यहाँ पर लॉ वगैरह जो भी है वो सब फेल मार गया, जो चाइल्ड मैरिज है उसका केस हो गया। जो ज़्यादातर ट्राइबल पीपल हैं यहाँ पर आप कह सकते हो कि वो लोग तो अपना डेट ऑफ बर्थ भी रिकॉर्ड नहीं कर पाते हैं, ऐसा यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल के अंदर मेंशन ये देखने को मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर मेंशन किया गया है, ठीक है। ज़्यादातर, ज़्यादातर जो ट्राइबल पीपल्स है डू नॉट कीप रिकॉर्ड्स, अपने पास रिकॉर्ड्स नहीं रखते हैं अपने डेट ऑफ बर्थ का, ठीक है। ज़्यादातर यहाँ पर आ, मतलब जो कब कब यहाँ पर मैरी शादी वगैरह हुई है, प्लस यहाँ पर काफ़ी बार ऐसा होता है कि अपनी एक लीगल एज से पहले यहाँ पर उन बच्चे हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है, ट्राइबल पीपल को काफ़ी हद तक परेशानी फेस करने को मिलती है। ये चीज़ें यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक मेंशन करी गई। तो यहाँ से यहाँ तक तो मैंने अभी आप लोगों को ये पढ़ा दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक जो एडिटोरियल है वो आगे यहाँ पर दिया गया, जो कि मैंने आप लोगों को आर्टिकल से समझा दिया। अब उसके बाद की कहानी यहाँ पर है। आपने यहाँ तक समझ लिया कि पोक्सो एक्ट का यूज़ हो रहा है और पोक्सो एक्ट के अंदर यहाँ पर जो चाइल्ड मैरिज है उसके अंदर रोक लगी हुई है और इसकी वजह से यहाँ पर ट्राइबल कम्युनिटीज़ को प्रॉब्लम्स हो रही हैं। जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ है India के अंदर वो अलग अलग प्रैक्टिसेस को यहाँ पर फॉलो करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम लोग बात करें एग्जाम्पल लें तो एग्जाम्पल के अंदर एक प्रैक्टिस आती है पोलेंद्री प्रैक्टिस। पोलेंद्री क्या होती है? पोलेंद्री ये जो प्रैक्टिस है ना, ये की जाती है गलोंग्स ऑफ अरुणाचल प्रदेश के थ्रू। जो गलोंग्स ट्राइब है अरुणाचल प्रदेश की, उनके थ्रू यहाँ पर ये की जाती है। पोलेंद्री क्या है मैं आपको बताता हूँ। Polyandry basically is a form of polygamy, जिसके अंदर एक वेमेन दो या दो से ज़्यादा हस्बैंड्स को रख सकती है सेम समय पर, या फिर इसका ऑपोजिट आप कह सकते हो एक मेल यानी कि एक आदमी दो या दो से ज़्यादा फीमेल्स को रख सकता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर पोलेंद्री वाला सिस्टम देखने को मिलता है। तो इस प्रैक्टिस को यहाँ पर फॉलो किया जाता है बहुत सारी ट्राइब्स के थ्रू। तो अपने अपने कस्टम्स हैं इनके, है ना। यहाँ पर आप देख पाओगे ये बताया गया अरुणाचल प्रदेश के अंदर जो गैलोंग्स हैं, यहाँ पर ऐसा भी देखने को मिलता है जहाँ पे जो ब्रदर्स होते हैं, मान लो यहाँ पर दो तीन भाई हैं एक ही फैमिली के, वो अगर यहाँ पे वो लोग एक दूसरी शादी अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो वो सेम वेमेन से शादी कर लेते हैं, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। उसके साथ साथ हमें बताया गया ये इन सब की वजह से इनको एक इकोनॉमिक एडवांटेज मिल जाता है। अब एक विमेन से शादी हो गई, दूसरी शादी करनी नहीं पड़ रही है, तो उसकी वजह से यहाँ पर एक इकोनॉमिक एडवांटेज मिल गया। सिमिलरली यहाँ पर एक नेचुरल है और लॉजिकल है ट्राइबल कम्युनिटीज़ के लिए, ये भी बताया गया, ठीक है। अब होता क्या है यहाँ पर कि देखो इन सब चीज़ों को ट्रीट करने के लिए यहाँ पर आप देख पाओगे ये जो प्रैक्टिसेस हैं इनको एज अ क्रिमिनल बताने के लिए यहाँ पर अगर देख पाओगे ऐसे बहुत सारे एक्ट देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि हमने देखा पोक्सो एक्ट के अंदर ये चीज़ें यहाँ पर कहीं ना कहीं सही साबित नहीं हो पाती हैं, ठीक है। पोक्सो एक्ट के अंदर इनके अगेंस्ट में प्रोविजंस देखने को मिल जाएंगे, बट यहाँ पर जो ट्राइबल पीपल हैं वो अपने कस्टम्स के हिसाब से चल रहे हैं, जैसा जैसा उनके कस्टम्स के अंदर है। लेकिन यहाँ पर अगर वो कस्टम्स को फॉलो कर रहे हैं तो वो यहाँ पर क्रिमिनल की कैटेगरी के अंदर आ रहे हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो जो ये इनको क्रिमिनल की तरह देखा जा रहा है वो कहीं ना कहीं हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सोशल जस्टिस है उसके अगेंस्ट में चला जा रहा है, क्योंकि आप लोग यहाँ पर एक दूसरा पहला उनके कस्टम्स को भी देखो, ये यहाँ पर ऑथर इसके ऊपर बार बार जोर देते हैं। साथ ही साथ ऑथर, ऑथर यहाँ पर बोलते हैं जो ज़्यादातर ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं नीलगिरीज के अंदर, वो यहाँ पर आप कह सकते हो कि, अ, ज़्यादातर जो लड़कियां होती हैं उनकी शादी हो जाती है अर्ली एज में, ठीक है, या फिर जब ये जो उनके डॉटर्स होती हैं वो प्यूबर्टी की एज में, यौन अवस्था की एज में आती हैं, तब यहाँ पर शादी हो जाती है। ज़्यादातर जो यहाँ पर ट्राइबल पीपल हैं यहाँ पर उनको ज़्यादातर लॉज वगैरह के बारे में, कानून वगैरह के बारे में इतना ज़्यादा मालूम नहीं है। एज ऑफ मेजोरिटी जो आज के टाइम पर देखने को मिलेगा, लीगल एज क्या है मैरिज के लिए, तो ये कुछ यहाँ पर चीज़ें हैं जिनके बारे में मालूम नहीं है। अब इनके बारे में मालूम नहीं है लेकिन वो अपने कस्टम्स के हिसाब से चलते हैं, तो इसकी वजह से क्या होता है, जो हस्बैंड है गर्ल का, उस हस्बैंड को यहाँ पर जो हस्बैंड्स ऑफ गर्ल्स हैं वो यहाँ पर कहीं ना कहीं परेशानी में जाते हैं। प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो कि हस्बैंड को अरेस्ट कर लिया जाता है। कैसे अरेस्ट कर लिया जाता है मैंने आपको बताया कि अगर यहाँ पर पोक्सो एक्ट के अंदर यहाँ पर अरेस्ट कर लिया जाता है कि मान लो कोई भी एक ट्राइबल गर्ल है वो यहाँ पर अपनी डिलीवरी करवाने के लिए हॉस्पिटल गई और वहाँ पर अगर हॉस्पिटल के पास ये इन्फॉर्मेशन आती है कि एज 18 है या 18 से कम है, तो वो जो हॉस्पिटल है वो पुलिस स्टेशन में जाकर इन्फॉर्मेशन दे देगा और वो जो पुलिस वाले हैं वो यहाँ पर फिर एफआईआर दर्ज करवा देंगे जो भी इस डिलीवरी का रिस्पॉन्सिबल होगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ऑथर ने ये मेंशन किया। फिर उसके बाद ऑथर ने ये भी बताया ये जो चल रहा है मामला अभी तक लगभग आप कह सकते हो इस प्रकार के 50 क्रिमिनल केसेस देखने को मिले हैं जो कि फाइल करे गए हैं अगेंस्ट द ट्राइबल यूथ। तो इनके अगेंस्ट में 50 केसेस फाइल करे गए हैं सिर्फ और सिर्फ नीलगिरिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर। जो ट्राइबल वेमेन है यहाँ पर ज़्यादातर सेल्फ सफिशिएंट आपको देखने को मिलेंगे। देखो अभी तक क्या हो रहा है, सेल्फ सफिशिएंट तो हैं अपने ऊपर, लेकिन यहाँ पे पिछले कुछ समय में क्या हुआ, मेडिकल सर्विसेज का ज़्यादा इस्तेमाल होने लगा, मेडिकल केयर ज़्यादा लेने लगे डिलीवरी के समय में। लेकिन अगर ऐसा ही चलता रहेगा, ऐसे ही अरेस्ट होते रहेंगे, ऐसे ही क्रिमिनल केसेस बढ़ते रहेंगे, तो क्या वो मेडिकल केयर ले पाएंगे? तो प्रॉपर मेडिकल केयर नहीं ले पाएंगे। एक इशू यहाँ पर भी देखने को मिल सकता है, ये बताया गया। फिर उसके बाद बात की गई पोलेंद्री के बारे में, मैंने आपको बताया पोलेंद्री क्या है, चाइल्ड मैरिज क्या है, ठीक है। तो पोलेंद्री, चाइल्ड मैरिज, जो डाइवोर्स वगैरह, ये जो तीन चार चीज़ें हैं अमंग द ट्राइबल कम्युनिटीज़ ये प्रैक्टिस की जाती है इनके अपने खुद के यूनिक वेज में और इसको एज अ कस्टम रिकग्नाइज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग इसको एज अ एडल्ट्री या फिर आप कह सकते हो कि इसको एज अ क्राइम नहीं देख सकते क्योंकि उनके कस्टम्स के हिसाब से वो लोग चल रहे हैं।
ठीक है, ये यहाँ पर बताया गया। प्लस उसके बाद बताया गया यहाँ बहुत सारी जो हार्डशिप्स हैं वो यहाँ पर फेस करे जा रहे हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस की जा रही हैं ट्राइबल यूथ के थ्रू, उनको अरेस्ट कर लिया जाता है पोक्सो एक्ट के अंदर में, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर उनको रिमांड पर लिया गया। प्लस उसके बाद यहाँ पर उन्हें खुद नहीं पता कि मैं क्यों अरेस्ट हूँ, क्योंकि वो अपने रिचुअल्स को, कस्टम्स को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, तो उन्हें ये नहीं पता कि हाँ मैं क्यों अरेस्ट हूँ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग देख पाते हो। फिर अरेस्ट करने के बाद जो बेल वगैरह मिलती है वो दो सप्ताह बाद यहाँ पर प्रॉपर तरीके से बेल वगैरह मिल पाती है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम बन जाती है ट्राइबल पीपल के लिए, ये बताया गया। अब इस पूरे केस को देखते हुए मद्रास हाई कोर्ट का भी एक डिसीजन आया था। मद्रास हाई कोर्ट ने रिसेंटली ऐसे यहाँ पर एक पोक्सो का केस आया था अगेंस्ट द टीनेजर, टीनेजर के अगेंस्ट में एक केस था जो कि इलोपमेंट का केस था, भाग गए थे। तो उस केस को यहाँ पर मद्रास हाई कोर्ट ने क्वाश कर दिया, उसको यहाँ पर खारिज कर दिया। अब ऐसा क्यों किया? तो यहाँ पर एक डिसीजन के बारे में बताया गया। देखो, एक केस हुआ था Arnab Manoranjan Goswami versus the state of Maharashtra, 2020 का केस है। यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है वो जोर देता है basic rules of criminal justice system is bail not jail. ये यहाँ पर एक तरीके से इसके अंदर ऑर्डर दिया गया। जो बेसिक रूल है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का वो बेल है, जेल नहीं है। और अगर एक व्यक्ति अपने कस्टम्स को वहाँ पर फॉलो कर रहा है तो वो चीज़ें तो वैसे भी नहीं बनती हैं कहीं ना कि उसको जेल में डाला जाए। तो ये यहाँ पर ऑलरेडी इसको लेकर एक जजमेंट आया हुआ है, तो ये जजमेंट आप अपने पास कोट करके रख सकते हो, पॉलिटी में आपको काफ़ी हेल्प करने वाला है। क्लियर हुआ? बाकी मैंने आपको बता दिया क्या क्या चीज़ें मेंशन है, लेकिन बताया गया जो क्रिमिनल केसेस पोक्सो एक्ट के अंडर में अगेंस्ट द ट्राइबल बॉयज़ यहाँ पर एक तरीके से दर्ज किए जा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं एंड मतलब एंड होते ही हैं, मामला खत्म हो जाता है, फिर वो निर्दोष साबित होता है जो भी यहाँ पर बॉय है। तो इसकी वजह से यहाँ पर कोई ऐसा पर्पज़ नहीं बनता कि उनको अरेस्ट किया जाए। तो जो अरेस्ट कर रहे हो बिल्कुल सही नहीं है, ऐसा यहाँ पर ऑथर का कहना है। अरेस्ट नहीं करना ये यहाँ पर मतलब जो अरेस्ट करना रहेगा वो बिल्कुल सही नहीं रहेगा, ऐसा ऑथर ने मेंशन किया। उसके साथ यहाँ पर ऑथर ने मेंशन किया कि हम लोग क्या करना चाहिए, अवेयरनेस फैलानी चाहिए, जागरूकता फैलानी चाहिए। जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो आज के टाइम पर मतलब उनके पास मतलब प्रॉपर अवेयरनेस नहीं देखने को मिल पाएगी, लेकिन आज के टाइम पर काफ़ी सारी चीज़ें आगे बढ़ रही है, ठीक है। यहाँ पर टारगेटेड कैंपेन चलाए जा रहे हैं अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए, एक जागरूकता बनाने के लिए इस पोक्सो एक्ट के बारे में या फिर ऐसी ऐसी चीज़ों के बारे में, क्योंकि रिसेंटली यहाँ पर एक फिल्म आई है, अगर आप लोग देख पाओगे जो ये ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं वायनाड डिस्ट्रिक्ट की केरला के अंदर, ये भी बिल्कुल सिमिलर इश्यूज़ को फेस कर रही है जैसे नीलगिरिस के अंदर। अभी मैंने आपको बताया नीलगिरिस के अंदर जो तमिलनाडु के अंदर जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ है वो भी वैसी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, और साथ ही साथ वायनाड डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो केरला में वहाँ पर ट्राइबल कम्युनिटीज़ है वो भी ऐसी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। इसके रिस्पॉन्स में बताया गया जो district legal legal service authority है केरला की, इन्होंने यहाँ पर केरला में एक शॉर्ट फिल्म को क्रिएट किया जिसका नाम इंका था, जिसकी, जिसका पिक्चर मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था। ये जो फिल्म है ये आती, ये आई थी पनिया लैंग्वेज के अंदर में, ताकि लोगों को हम लोग एडुकेट कर सकें पोक्सो एक्ट के बारे में, पोक्सो एक्ट के बारे में बता सकें कि भाई इसमें पोक्सो एक्ट के अंदर में ढाई सौ ज़्यादा केसेस रजिस्टर कर लिए गए हैं ट्राइबल मैन के अगेंस्ट में जिन्होंने शादी करी है अंडर द एज ऑफ 18 या फिर यहाँ पर आप कह सकते हो चाइल्ड मैरिज हुई है।
जबकि वो कस्टम्स के हिसाब से चल रहे हैं, उसके बाद भी उनको अरेस्ट कर लिया गया। इसको लेकर एक पिक्चर है, तो यहाँ पर पोक्सो एक्ट के बारे में भी यहाँ पर जागरूकता फैलाई जा रही है एक पिक्चर के माध्यम से। फिर लास्ट में ऑथर बोलते हैं ये जो अमेंडमेंट है पोक्सो एक्ट के अंदर ये रिक्वायर है, मतलब कि आज के टाइम पर जो पोक्सो एक्ट है इसके अंदर एक बदलाव की आवश्यकता है, एक अमेंडमेंट की आवश्यकता है। अदरवाइज यहाँ पर देखो, अगर हम लोग एट द लास्ट देखें, जो लॉ है, जो कानून है, वो लोगों के लिए ही है, ठीक है, यहाँ पर यह बताया गया, लेकिन आप लोग को इसके अंदर एक बदलाव करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर चीज़ें काफ़ी हद तक अलग हैं। हर तरीके से यहाँ पर एक चीज़ लागू नहीं हो पाएगी, यहाँ पर काफ़ी चीज़ें डिफरेंट मैटर करती हैं, उसके हिसाब से आपको यहाँ पर करना पड़ेगा। क्लियर हुआ? तो मैंने आपको बता दिया पूरा आर्टिकल, ये यहाँ पे समझा दिया, ये मैंने आपको एक एक बात यहाँ पे बता दी है। फिर उसके बाद मैंने आपको बता दिया क्या क्या अवेयरनेस फैलाई जा रही है, कैसे कैसे केसेस निकल कर आ रहे हैं, वो सारा आर्टिकल हमने डिस्कस कर लिया। आई होप आप लोगों को काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुका है, पूरा मज़ा आ चुका है इस आर्टिकल के अंदर। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पर बात की गई है a model struggling to deliver, anganwadi workers के बारे में, जो सेकंड एडिटोरियल है, ये ऑथर ने इंटरेस्टिंग एडिटोरियल लिखा है, क्वेश्चन बन सकता है। जो आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं उनके पास पूरी तरह से पोटेंशियल है, पूरी तरह से पावर है कि वो बच्चे के चाइल्डहुड एजुकेशन को रिवाइव कर सकते हैं, बच्चे के चाइल्डहुड एजुकेशन को एक अच्छी जगह पर लेकर जा सकते हैं। लेकिन आज के टाइम पर आंगनवाड़ी वर्कर्स अंडर पेड हैं और ओवर बर्डन है, उनको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल रही है, वहाँ पर प्रॉपर फंडिंग नहीं हो पा रही है, बर्डन बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह से यहाँ पर वो आंगनवाड़ी सिस्टम सही से काम नहीं कर पा रहा है। तो यही बताया गया a model struggling to deliver. तो ये मॉडल क्या है मैं आपको समझाता हूँ, प्लस आंगनवाड़ी क्या सिस्टम है मैं आपको समझाता हूँ। पहले कुछ बेसिक्स को कवर करेंगे। आंगनवाड़ी है क्या? आंगनवाड़ी एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, केंद्र सरकार के थ्रू लाई गई स्कीम, जिसको इंप्लीमेंट किया गया है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के थ्रू, जो कि यहाँ पर आप कह सकते हो सर्व करती है एज अ रूरल चाइल्ड, मतलब आप कह सकते हो जिसका काम है गाँव के अंदर सर्व करना। प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो मैटरनल केयर सेंटर भी आपको देखने को मिल जाएंगे India के अंदर, मतलब कि रूरल चाइल्ड और मैटरनल केयर सेंटर, मतलब कि आप कह सकते हो कि बच्चों का प्रॉपर ध्यान रखने के लिए आपको ये आंगनवाड़ी सेंटर्स देखने को मिलता है India के अंदर। अब इनकी शुरुआत कब होती है? इन आंगनवाड़ी की स्टार्टिंग होती है, हमारी सरकार करती है 1975 में। एक स्कीम है, इस, उस स्कीम के अंडर में इसको लाया जाता है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज के अंडर में इसको लाया गया। लाया इसलिए गया ताकि हम लोग जो चाइल्ड हंगर है वगैरह है, ठीक है, भुखमरी है, आ, बच्चों के अंदर भुखमरी देखने को मिल रही है, माल न्यूट्रिशन देखने को मिल रहा है, माल न्यूट्रिशन मतलब कुपोषण देखने को मिल रहा है, बच्चों को अच्छा खाना नहीं मिल पा रहा है, तो उनके डेवलपमेंट के ऊपर ध्यान देने के लिए इसको लाया गया। आज के टाइम पर जो आंगनवाड़ी सेंटर्स आपको देखने को मिलते हैं, आंगनवाड़ी सेंटर छः सर्विसेज को प्रोवाइड करवाते हैं। वो छः सर्विसेज कौन कौन सी हैं? एक तो न्यूट्रिशन देते हैं बच्चों को, साथ ही साथ pre school non formal education, मतलब स्कूल जाने से पहले की जो एजुकेशन है बेसिक एजुकेशन दी जाती है, immunisation, health checkup, nutrition, health education और रेफरल सर्विसेज, ये सारी छः सर्विसेज प्रोवाइड करवाई जाती हैं आंगनवाड़ी सेंटर्स के अंदर में। अब यहाँ पर एडिटोरियल में क्या बोला गया, ये तो मैंने आपको बेसिक सी बातें बता दी आंगनवाड़ी क्या है। यहाँ पर ऑथर ये बोलती हैं कि देखो, हमने अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन के बारे में जो भी एविडेंस देखे हैं उसने यही बताया है कि मतलब बच्चों को अगर शुरुआत में एजुकेशन दे दी जाए, अर्ली एजुकेशन, तो यहाँ पर क्या होता है, इससे क्या होता है, जो बच्चा है वो प्रॉपरली इंगेज कर पाता है, प्लस उसकी जो लर्निंग एक्टिविटीज़ है वो बढ़ पाती हैं, ये सब हम लोग देख पाते हैं। लेकिन आज के टाइम पर जो चीज़ें निकल कर आ रही हैं वो कुछ और हैं, ठीक है। आज के टाइम पर आप देख पाओगे ये चीज़ें कुछ अलग तरीके से प्ले कर रही हैं, वो यहाँ पर ऑथर ने मेंशन करी है, मैं आपको समझाऊंगा वो क्या है। तो यहाँ पर ऑथर ने बोला national early childhood care and education curriculum framework जो 2013 के अंदर लाया गया था, इसने यहाँ पर क्या कर दिया, एक प्लेवे करिकुलम ऐड कर दिया आंगनवाड़ी सेंटर्स के अंदर में और प्री स्कूल्स के अंदर है। 2018 के अंदर सरकार ने यहाँ पर एक transformation of aspirational districts initiative को लॉन्च किया। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स जो कि काफ़ी अभी पीछे हैं, ठीक है, यहाँ पर आप कह सकते हो जहाँ पर एक डेवलपमेंट की आवश्यकता है, काफ़ी यहाँ पर पॉवर्टी वगैरह आपको देखने को मिलेगी, तो इनको ट्रांसफॉर्म करने के लिए यहाँ पर सरकार ने एक इनिशिएटिव को लॉन्च किया। अब होता क्या है, इसमें से आप देख पाओगे ये बोला गया एक कंपोनेंट ये होता है जहाँ पर हम मेजर फोकस रखते हैं कि जो आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं, आंगनवाड़ी सेंटर्स को इम्प्रूव किया जाने के लिए यहाँ पर स्टेप उठाया गया, इनको इम्प्रूव, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करने के लिए यहाँ पर काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए गए। तो आंगनवाड़ी सेंटर्स को इंप्रूव करने के लिए यहाँ पर काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए गए, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। देन उसके बाद और क्या बताया गया, यहाँ पर हम लोग जो देख पाते हैं कुछ एविडेंसेस हैं हमारे आंगनवाड़ी सेंटर्स को लेकर और प्राइवेट प्री स्कूल्स को लेकर, जिन्होंने ये बताया कि आज के टाइम पर जो ये मॉडल चल रहा है, मतलब जिस हिसाब से आंगनवाड़ी सेंटर्स काम कर रहे हैं, वहाँ पे यहाँ पर बच्चों का कोई प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर एक आप कह सकते हो स्टडी करी गई है, स्टडी हुई है अर्ली चाइल्डहुड के ऊपर, जो भी ये सेंटर्स यहाँ पर आप कह सकते हो आप ये एजुकेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं, ये स्टडी करी गई है centre for early childhood education and development at Ambedkar university and Acer centre. तो ये स्टडी करी गई, स्टडी करके बताया गया जो आज के टाइम पर बच्चे रेगुलरली पार्टिसिपेट करते हैं प्री स्कूल में, सब स्कूल जाने से पहले यहाँ पर उनका पार्टिसिपेशन है, तो वो बाद में परफॉर्म करते हैं बेटर। लेकिन यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये चीज़ें बदल रही हैं। देखो स्टडी हमें ऑलरेडी बता चुकी है कि बच्चा अगर स्कूल से पहले चीज़ें सीख लेगा तो वो आगे और बेहतर तरीके से परफॉर्म करेगा। लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पर यह भी बताया गया जो ये प्री स्कूल एजुकेशन यानी आंगनवाड़ी सेंटर्स के अंदर जो ये प्री स्कूल एजुकेशन दी जा रही है, ये प्रॉपरली आज के टाइम पर काम कर ही नहीं रहे हैं, क्योंकि सर्वे 2019 के अंदर एक और हुआ था जहां पर बताया गया कि भाई आधे बच्चे भी सही से यहाँ पर आप कह सकते हो अपने एज के हिसाब से पढ़ नहीं पा रहे थे, उनकी जो कॉग्निटिव टास्क है उसको पूरा नहीं कर पा रहे थे। तो मतलब आंगनवाड़ी सेंटर्स का कहीं ना कहीं जो मतलब एक तरीके से काम है वो कहीं ना कहीं कम होता जा रहा है। एक टाइम पे अच्छा था जो कि स्टार्टिंग में एजुकेशन दे रहे थे, और यहाँ पर एक टाइम पे सर्वे बता चुका है कि हाँ स्टार्टिंग में एजुकेशन देना बच्चे के लिए काफ़ी अच्छा है, लेकिन आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे ये बोला गया कि आंगनवाड़ी सेंटर्स के थ्रू सही से काम नहीं किया जा रहा है। अब उसके पीछे के कई सारे कारण होंगे, तो कारण के अंदर बात करें हम लोग तो आता ही यह है कि भाई आज के टाइम पर आंगनवाड़ी सेंटर अंडर रिसोर्स्ड और ओवर बर्डनड है, मतलब कि इनके पास प्रॉपर रिसोर्सेज नहीं है, प्लस दबाव और बर्डन बहुत ज़्यादा आ चुका है। ये रिपोर्ट यहाँ पे आप कह सकते हो रिपोर्ट तैयार की जाती है आईसीडीएस के ऊपर by the ministry of women and child development.
ये यहाँ पर बताती हैं कि आज के टाइम पर बहुत सारी चीज़ों की कमियाँ हैं आंगनवाड़ी सेंटर्स के अंदर में, एक इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता है और रिसर्च एंड डेवलपमेंट की आवश्यकता है जो कि यहाँ पर नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से आंगनवाड़ी सेंटर और कमज़ोर हो पा रहे हैं। और इसके बाद हमने कुछ एविडेंसेस ये देखने को मिला कि कोविड नाइन्टीन बाद में आया, कोविड नाइन्टीन के बाद तो यहाँ पर इनकी क्वालिटीज़ और ज़्यादा डाउन हो गई, ये यहाँ पर देखने को मिला। आई होप आप लोग इसको समझ गए होंगे, इतना क्लियर हुआ। तो आज के टाइम पर कोविड नाइन्टीन की वजह से सिचुएशन और ख़राब हो गई। पेंडेमिक की वजह से लगभग 28 मिलियन यंग चिल्ड्रंस जो कि भारत के अंदर हैं, इन्होंने बुरी तरह सफ़र किया, इनके ऊपर बहुत बुरा इम्पैक्ट पड़ा है। हालांकि यहाँ पर आप देख पाओगे अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग तरीके से स्ट्रैटेजी अपनाई गई। गुजरात के अंदर उम्बारे आंगनवाड़ी, जो डोर स्टेप आंगनवाड़ी है, ये इनिशिएटिव उठाया गया, घरों में जाकर यहाँ पर एक्टिविटीज़ को प्रोवाइड करवाया गया। इसी प्रकार से आंगनवाड़ी वर्कर्स हरियाणा और पंजाब के अंदर, ओडिशा, बिहार के अंदर भी यहाँ पर आप कह सकते हो इन्होंने होम विजिट किया, ठीक है, घर जाके यहाँ पर एक्टिविटीज़ को कंडक्ट किया। तो यहाँ पर कुछ राज्य थे जिन्होंने यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के टाइम पर भी प्रॉपरली यहाँ पर आंगनवाड़ी वर्कर्स को कंडक्ट किया हुआ था और एक्टिविटीज़ ये चल रही थी। लेकिन यहाँ पर आप क्या हुआ देखने को मिला ये कि उसके बाद हमने ये देखा कि आज के टाइम पर इन सब चीज़ों की वजह से आंगनवाड़ी वर्कर्स के ऊपर और भी ज़्यादा बर्डन बढ़ चुका है। तो बर्डन बढ़ चुका है, प्लस प्रॉपर रिसोर्सेज नहीं है इनके पास में, जिसकी वजह से बच्चों की एजुकेशन यहाँ पर मतलब या फिर बच्चों का जो डेवलपमेंट है वो प्रॉपरली हो नहीं पा रहा है। अब इस मॉडल को इम्प्रूव करना चाहिए, ऑथर में, ऑथर ने लास्ट में इसको मेंशन किया। जो आंगनवाड़ी मॉडल है आज के टाइम पर वो यहाँ पर कहीं ना कहीं स्ट्रगल कर रहा है एक क्वालिटी एजुकेशन देने में। तो एक quality early childhood education properly दे नहीं पा रहा है आंगनवाड़ी सेंटर, ये बताया गया। तो आज के टाइम पर हमें ज़रूरत यह है हम लोग पहली चीज़ क्या करें, रिसर्च और डेवलपमेंट को इसमें बढ़ावा दें, क्योंकि रिसर्च और डेवलपमेंट इंपॉर्टेंट है। दूसरा इन्वेस्टमेंट करना होगा, तब हम लोग यहाँ पर चीज़ों को काफ़ी इंप्रूव कर पाएंगे। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। आई होप आप लोग यहाँ पर इसको क्लियर कर गए होंगे अच्छे से। ये मैंने आपको बता दिया पूरा का पूरा आर्टिकल, पूरा एडिटोरियल कि इंप्रूविंग मॉडल क्या है, लर्निंग क्राइसिस क्या है और आंगनवाड़ी सेंटर्स का पूरा का पूरा आप कह सकते हो स्ट्रक्चर क्या है, मुद्दा क्या है। तो आप लोग एडिटोरियल भी पढ़ सकते हो, प्लस ये जो यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दिया इसको भी आप लोग गो थ्रू कर सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पर। थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है मैं फंबल कर गया हूँ, क्योंकि यहाँ पर मेरा, मैं हमेशा से मोबाइल में रिकॉर्ड करता हुआ रहा, तो इसकी वजह से यहाँ पर हो सकता है तो, बट कोई बात नहीं, धीरे धीरे यहाँ पर एक फ्लो बन जाएगा, एक इंटरेस्टिंग सा फ्लो बन जाएगा और मज़ा भी आने लगेगा। नेक्स्ट आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। जीएस पेपर 3 इकोनॉमी से इसको रिलेट कर सकते हो। यहाँ पे बात की गई है cardless cash withdrawals at ATM. दो एडिटोरियल कवर करें, उसके बाद एक ये आर्टिकल है टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट का, ये आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा एक्सप्लेनर सेक्शन पर। मतलब कि आपको पता होगा रिसेंटली आरबीआई ने यहाँ पर एक स्टेटमेंट दे दिया है, वो ये है कि आप एटीएम से पैसा निकाल सकते हो। अब एटीएम से पैसा निकालने के लिए आपको पता है कार्ड की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन अब कार्ड की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप यूपीआई का यूज़ करके विड्रॉ कर सकते हो। कैसे होगा ये मुद्दा, चलो समझते हैं इसको। तो cardless cash withdrawal from ATM, ये नया स्टेप उठाया गया आरबीआई के थ्रू, जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप माना जा रहा है।
आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी यानी एमपीसी ने ये डिसाइड किया कि बिल्कुल हम लोग कार्डलेस कैश विड्रॉवल फैसिलिटी को यहाँ पर अवेलेबल करवा रहे हैं और इसको अवेलेबल करवाया जाएगा सभी एटीएम्स पर। अब जो आप लोग एटीएम पर पैसा निकालने जाते हो उसके लिए कार्ड की आवश्यकता नहीं है, यूपीआई की आवश्यकता रहेगी, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस की। यूपीआई आपको पता होगा एक रियल टाइम पेमेंट सिस्टम है जिसको डेवलप किया गया है एनपीसीआई के through, national payment corporation of India के थ्रू। यहाँ पर आपको सभी को यूपीआई पता है, यूपीआई के माध्यम से आप लोग ट्रांजैक्शन करते होंगे, यूपीआई आईडी से यहाँ पर आप लोग काफ़ी सारा पैसा ट्रांसफर करते रहे, रहे होंगे, ठीक है। तो ये हमारा यूपीआई सिस्टम है। तो कैसे काम करेगा मैं आगे आपको बताऊंगा, डोंट वरी। अब क्वेश्चन यह है कि कैसे कैश को हम लोग निकाल सकते हैं यूपीआई से, मतलब कैसे होगा ये काम। तो आरबीआई ने देखो इसके बारे में कोई प्रॉपर चीज़ें डिस्क्लोज नहीं करी हैं, लेकिन यहाँ पर प्रॉपर हमारे पास कुछ नॉलेजेस मेंशनड है। वो यह है कि देखो ये होगा जो एटीएम है, एटीएम के पास में एक नया ऑप्शन दे दिया जाएगा, नया ऑप्शन इसके अंदर मिल जाएगा। जैसे आपको एटीएम पे जाते हो पैसा निकालने के तो अलग-अलग ऑप्शंस मिलते हैं, उसमें एक और ऑप्शन मिल जाएगा विड्रॉ कैश यूजिंग यूपीआई, ठीक है। तो मतलब एक ऑप्शन ये भी होगा पैसा निकालो यूपीआई का यूज़ करके, तो आप उस पर सेलेक्ट करोगे, उस वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करो तो क्या होगा, वो स्क्रीन पर आपको एक क्यूआर कोड देगा। अब वो जब क्यूआर कोड देगा तो उस क्यूआर कोड को आपको क्या करना है, अपने फ़ोन से स्कैन कर लेना है। स्कैन करोगे आपके फ़ोन के अंदर पिन के बारे में मांगेगा, पिन मांगेगा, आप पिन एंटर करोगे तो एटीएम वो कैश निकाल कर दे देगा। ये सिस्टम यहाँ पर आप देख पाओगे, ये होगा कैश विड्रॉवल यूपीआई के थ्रू। अब क्वेश्चन यह है कि ऐसा स्टेप क्यों उठाया जा रहा है? ऐसा स्टेप इसलिए उठाया जा रहा है क्योंकि बहुत सारे फ्रॉड्स देखने को मिल रहे हैं। कैश विड्रॉवल यहाँ पर किया जा रहा है क्योंकि आप देख पाओगे होता क्या है, जब आप लोग कार्ड का यूज़ करते हो ना तो क्लोनिंग कर ली जाती है, ठीक है, कॉपिंग यहाँ पर चीज़ों कर लिया जाता है, चाहे वो पीओएस मशीन हो, पॉइंट ऑफ सेल मशीन हो, इसके अंदर या एटीएम के अंदर क्लोनिंग हो जाती है। तो इससे फ्रॉड वगैरह मतलब कार्ड क्लोनिंग हो जाती है, तो फ्रॉड वगैरह को यहाँ पे रोका जा सकता है क्योंकि अब कार्ड आप यूज़ ही नहीं करोगे, कार्ड का यूज़ नहीं होगा, कोई चीज़ कॉपी होगी नहीं, तो यहाँ पर आप लोग सिर्फ और सिर्फ स्कैन करके पैसा एटीएम से निकाल सकते हो। क्लियर हुआ? अब उसके बाद और चीज़ें मेंशन करी गई कि भाई यहाँ पर क्या-क्या करंट तरीका है हमारे पास, मतलब आज के टाइम पर कोई तरीका है ऐसा, तो बिल्कुल आज के टाइम पर भी तरीका है, लेकिन उसके बारे में ज़्यादा लोगों को पता नहीं है। कोविड नाइन्टीन के टाइम पर अलग-अलग बैंक्स लेकर आए थे, लेकिन उसका प्रोसेस बहुत ज़्यादा भारी है, उसमें बहुत यार झमेला है, इधर उधर इधर उधर यहाँ पर चीज़ें डालनी पड़ेंगी, उसके बाद वो ऐड होगा। लेकिन अब बहुत सिंपल प्रोसेस हमारे पास निकल कर आया है। लेकिन मैं आपको फिर भी बता देता हूँ करंट प्रोसेस क्या है। तो करंट मोमेंट पे बात करें तो कुछ बैंकों के पास अभी भी ये सिस्टम है, जैसे आईसीआईसीआई बैंक हुआ, कोटक महिंद्रा हुआ, एचडीएफसी बैंक हुआ और एसबीआई हुआ। ये अपने यूजर्स को अलाउ करते हैं कि वो कैश को विड्रॉ कर सकें एटीएम से, लेकिन बिना कार्ड के भी विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन इसमें बहुत झमेला है। कोविड नाइन्टीन टाइम पर ये चीज़ें लेकर आए थे। झमेला क्या है, यूजर्स को पहले तो अपनी बैंक की ऐप को इंस्टॉल करना होगा। इस बैंक की ऐप को इंस्टॉल करने के बाद इनको कार्डलेस कैश विड्रॉवल वाला ऑप्शन सेटअप करना होगा ऐप के अंदर। उसके बाद यहाँ पर कुछ, यहाँ पर आप कह सकते हो डिटेलिंग्स वगैरह सब कुछ डालनी होंगी। फिर जब यहाँ पे कंफर्मेशन हो जाएगा, मोबाइल नंबर कंफर्म करना होगा। मोबाइल नंबर कंफर्म करने के बाद बैंक जो है आपको एक ओटीपी सेंड करेगा, ठीक है, एक 9 डिजिट ऑर्डर आईडी होगी, ठीक है, जो कि यहाँ पर बेनिफिशरीज के फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद क्या होगा, जो ये बेनिफिशरी है उसको एटीएम जाना होगा, फिर यहाँ पर वो उस ओटीपी का वो यूज़ कर पाएगा। मतलब आप देख पाओगे प्रोसेस बहुत लंबा चौड़ा है, जबकि यहाँ पर बहुत सिंपल सा एटीएम जाओ, क्लिक करो, स्कैन करो और पिन डालो, पेमेंट आपको मिल जाएगा। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर आप देख पाओगे। तो आज के टाइम पर जो करंट चीज़ें हैं वो काफ़ी हद तक डिफिकल्ट लेवल पर हैं, ये भी यहाँ पर मेंशन किया गया। फिर उसके बाद एक क्वेश्चन ये भी आता है, क्या जो हम लोग आज के टाइम पर अगर ऐसा कर लेंगे तो इससे डेबिट कार्ड यूज़ के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि डेबिट कार्ड फिर कहाँ चले जाएंगे, डेबिट कार्ड बेकार हो जाएंगे फिर तो ऐसे अगर हम लोग फ़ोन के थ्रू पेमेंट लेने लगे तो। तो डेबिट कार्ड आज के टाइम पर आप देख पाओगे मोस्ट पॉपुलर कार्ड है। अगर हम लोग बात करें आज के टाइम पर लगभग मोर देन 900 मिलियन डेबिट कार्ड्स हमारे कंट्री के अंदर में, 90 करोड़ से ज़्यादा डेबिट कार्ड्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अब क्या होगा, हमारे जो आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी, इनका कहना यह है कि देखो ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ डेबिट कार्ड यहाँ पर पैसा विड्रॉ करने के लिए काम आता है, डेबिट कार्ड और भी जगह पर बहुत सारी जगह पर यूज़ किया जाता है, ठीक है, तो हम लोग वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, बाकी डेबिट कार्ड के ऊपर कोई ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा नहीं। फिर उसके बाद बताया गया तो इस प्रकार से तो हमारा यूपीआई सिस्टम और ज़्यादा ग्रो होने वाला है, बिल्कुल, मतलब अगर ये चीज़ें और अच्छे से लागू हो जाती हैं तो यूपीआई सिस्टम एक अल्टीमेट लेवल पर चला जाएगा। यहाँ पे बोला जा रहा है, एक प्रोजेक्शन किया गया है कि आने वाले 3 से 5 सालों के अंदर जो यूपीआई है इसके अंदर यहाँ पर 1 बिलियन के आसपास ट्रांजैक्शन हुआ करेंगे दिन के अंदर, एक दिन में 1 बिलियन ट्रांजैक्शन हुआ करेंगे, जो कि अपने आप में भारत के लिए एक अचीवमेंट होगा। हालांकि हम लोग अभी देख पाओगे, अ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जो यूपीआई का ऑटो पे फीचर है वो ऑलरेडी आपको देखने को मिल जाएगा। अभी रिसेंटली आरबीआई ने यूपीआई 123 पे अनाउंस कर दिया है, मतलब कि अगर आपके पास बटन वाला फ़ोन है तो बटन वाले फ़ोन पे भी यूपीआई 123 पे अवेलेबल है, क्योंकि बटन वाला फ़ोन आज के टाइम पर 40 करोड़ लोग चला रहे हैं, तो उसके अंदर यहाँ पर वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे पेमेंट कर सकते हैं। आपको इसके बारे में मैंने पढ़ा रखा है थोड़ा टाइम पहले। इससे क्या होगा, इससे जो हमारा डिजिटल फाइनेंशियल सिस्टम है वो और ज़्यादा इंक्रीज, इंक्रीज होने वाला है, बढ़ने वाला है, प्लस जो नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन है वो भी यहाँ पर बढ़ने वाली है। तो यूपीआई सिस्टम का एक अल्टीमेट लेवल आने वाला है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं। नव आते हैं नेक्स्ट एडिटोरियल की तरफ। अब जो ये अगला एडिटोरियल ये इंडियन एक्सप्रेस का उठा लिया गया है, ठीक है। इंडियन एक्सप्रेस के अंदर एक्सप्लेन सेक्शन पर कल एक आर्टिकल था जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। यहाँ पर आप इसको आर्ट एंड कल्चर से रिलेट कर सकते हो, हिस्ट्री से रिलेट कर सकते हो। यहाँ पे बात की गई है कि किस प्रकार से जो एंशिएंट मेगालिथिक जार है आसाम के अंदर पाए गए हैं, इनका कनेक्शन लाओस और इंडोनेशिया से है। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। इसको रेटिंग अगर दोगे तो 10 में से 9 रेटिंग है। यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, इसमें सारी बातें जान लेना। तो इस प्रकार से जार पाए गए हैं, आपको जार लग रहे हैं, है ना, जार नजर आ रहे हैं। आपको मैं बताता हूँ इसके बारे में और क्या इन्फॉर्मेशन बताई गई है। देखो न्यूज़ क्या है, न्यूज़ ये है कि आर्कियोलॉजिस्ट ने आइडेंटिफाई किया गया, आर्कियोलॉजिस्ट के थ्रू आइडेंटिफाई किया गया लगभग पैंसठ, सिक्सटी फाइव बड़े बड़े सैंड स्टोन जार्स को, जिसको हम लोग मेगालिथ बोलते हैं। मेगालिथ क्या होता है तो मैं आपको ये बता दूं, तो ये आप देख पाओगे। मेगालिथ यहाँ पर बड़े बड़े स्टोन होते हैं।
जो कि यूज़ किए जाते थे स्ट्रक्चर को बनाने के लिए, मॉन्यूमेंट को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो वो यहाँ पर मेगालिथ है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि अकेला या फिर साथ में काफ़ी सारे स्टोन्स का यूज़ करके हम लोग अलग अलग स्ट्रक्चर्स को बनाते थे, जिसको हम लोग मेगालिथ बोलते हैं। मेगालिथ जो है इसको बनाया जाता था बरियल साइट्स के ऊपर, ठीक है, जहाँ पे लोगों को दफनाया जाता था, या फिर यहाँ पर कहीं पर जो एक तरीके से कॉमोरेटिव मेमोरीज हो रही हैं वहाँ पर बनाया जाता था। तो अलग अलग जगह पर मेगालिथ्स को बनाया जाता था। बट यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जो असम मेगालिथ है, मतलब निकल के क्या मुद्दा आया, मुद्दा ये निकल कर आया है, आर्कियोलॉजिस्ट ने पैंसठ लार्ज सैंडस्टोन मेगालिथ्स को बोला है कि यहाँ पर ये यूज़ किए जाते थे असम के हसाओ डिस्ट्रिक्ट के अंदर। असम के यहाँ पर हसाओ के अंदर, हसाओ डिस्ट्रिक्ट में चार साइट्स है जहाँ पर ये मेगालिथ का यूज़ हुआ करता था। अब मैं आपको बताता हूँ असम के मेगालिथ के बारे में। असम के मेगालिथ बेसिकली कुछ नहीं है, कुछ जार्स हैं जिसके बारे में मैंने आपको पिक्चर दिखाया। ये वाली एग्जैक्टली पिक्चर कल आपको इंटरनेट पर ट्रेंड करती हुई नजर आ रही थी, ये वाली पिक्चर है। तो यहाँ पर ये जो जार्स हैं काफ़ी टॉल और सिलेंड्रिकल जार्स हैं, काफ़ी लंबे चौड़े गोल से आपको ये जार देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और कुछ तो यहाँ पर आधे से ज़्यादा या फिर कुछ बहुत ज़्यादा दफने हुए हैं, जैसे कि आप लोग देख पाओगे कुछ जार तो ना आधे से ज़्यादा धरती के अंदर दबे पड़े हैं, कुछ यहाँ पर पार्शियली मतलब कुछ आधे दबे पड़े हैं, कुछ बहुत ज़्यादा दबे पड़े हैं, ठीक है। तो ये आप लोग देख पाओगे, ये चीज़ें मेंशन करी गई। साथ ही साथ बताया गया कि यहाँ पर आप लोग देख पाओगे किसी के अंदर मतलब कोई काफ़ी ऊंचा है, कोई काफ़ी चौड़ा है, लेकिन कुछ जार्स ऐसे हैं जिनके ऊपर एक पेंटिंग्स वगैरह पाई गई हैं, कुछ जार ऐसे इनके ऊपर नक्काशियाँ बनी हुई हैं, कुछ जार ऐसे हैं जो कि बिल्कुल प्लेन हैं। तो ये अलग अलग जार पाए गए हैं, ऐसा यहाँ पर बताया गया। कहाँ पे पाए गए हैं? असम के अंदर। असम का मैप कहाँ पर है तो आप देख पाओगे यह हमारा महान भारत हुआ, इधर यहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हुए, यहाँ पर आपको असम हुआ, ठीक है। यहाँ पर आपको असम देखने को मिल जाएगा। अभी मैं आपको बताऊंगा इसका और भी कनेक्शन क्या है आगे, इसकी हिस्ट्री क्या है। तो यहाँ पर बोला गया जो ये जार है असम के अंदर, इसको सबसे पहली बार देखा गया था 1929 में हमारे जो ब्रिटिश सिविल सर्वेंट थे James Philip Mills and James John Henry Hutton, इनके थ्रू देखा गया था। इन्होंने यहाँ पर इसका प्रेजेंस बताया, लगभग यहाँ पे बोला कि असम के अंदर छः साइट्स पर यह पाया गया था, दीमा हसाओ, देरबो, ठीक है, जो कि आज के टाइम पर होजाई दोबोंगलिंग के नाम से जाना जाता है, कोबक, कार्तोंग, मोलोंगपा, नदुंगलो और बोलासन। ये अलग अलग एरियाज आपको देखने को मिल जाएंगे जहां पर इन जार्स को सबसे पहली बार उन्नीस सौ उनतीस में 1929 में देखा गया था। इनमें से जहां पर आप कह सकते हो दो साइट्स ऐसी हैं, टू साइट्स पर डिस्कवर्ड इन 2016। इनमें से दो साइट्स 2016 में डिस्कवर करी गई थी। 2020 में चार और साइट्स यहाँ पर डिस्कवर करी गई हैं हमारे हिस्ट्री और आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के थ्रू, ऐसा बताया गया। तो मतलब अलग अलग साइट्स मिलती रहीं, अलग अलग जार्स हम लोग को मिलते रहे। और फिर उसके बाद जो ये एक साइट है नचुंगलो वाला, ठीक है, ये है नचुबुंगलो वाला जो साइट है, यहाँ पर आप देख पाओगे लगभग 546, 546 के आसपास जार्स पाए गए हैं, ऐसा यहाँ पे बताया गया। तो ये अलग अलग साइट्स के बारे में क्लियर हो गया। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंस की, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। इसका इंपॉर्टेंस ये है, देखो ये जो जार्स हैं इनका यूज़ मतलब किया जाता था पहले, ऑब्वियस सी बात है। रिसर्चर्स का कहना यह है कि भाई ये जो जार हैं इनका कनेक्शन कहीं ना कहीं असम के साथ साथ लाओस और इंडोनेशिया के साथ में है। अब लाओस कहाँ पर है ये आप लोग देख पाओगे, ये रहा लाओस, उसके नीचे आप देख पाओगे इंडोनेशिया मिल जाएगा। मतलब ये जो जार हैं जो असम में पाए गए हैं वही सिमिलर जार यहाँ पर लाओस और इंडोनेशिया में पाए गए हैं, ऐसा यहाँ पर कहना है हमारे जो भी एक तरीके से रिसर्चर्स हैं उनका। उनका कहना यह है कि इससे पता चलता है कहीं ना कहीं एक सिमिलैरिटी हुआ करती थी इन सभी साइट्स के अंदर, और यहाँ पर इसी वजह से एक कनेक्शन मिला हुआ है। एक तरीके से इनका कहना यह है कि जो कल्चरल प्रैक्टिसेस हुआ करती थी वो यहाँ पर सिमिलर प्रकार की हुआ करती थी। कुछ कल्चरल प्रैक्टिस असम में ऐसी हुआ करती थी जो कि लाओस में हुआ करती थी, तभी तो जार का यूज़ हो रहा है असम के अंदर भी लाओस के अंदर भी, तो यहाँ पर बताया गया। तो जैसे जार असम में पाए गए वैसे ही जार लाओस इंडोनेशिया के अंदर ही पाए गए हैं, ऐसा यहाँ पर ऑथर का कहना है। क्लियर हुआ? ये हमने मेगालिथ के बारे में क्लियर कर लिया। तो ये हमारा लास्ट एक्सप्लेन सेक्शन पर भी आर्टिकल क्लियर हो गया। बाकी आपको ये एडिटोरियल देखने को मिल जाएंगे। इन एडिटोरियल के बारे में देखो हमने कितने सारे एडिटोरियल कवर कर लिए यहाँ पर, सारे एडिटोरियल यहाँ पर आपको कवर करवा दिए गए हैं। एक एडिटोरियल यह है, फिर उसके बाद यह है, आप लोग यहाँ पर देख पाओगे क्या है, ये इंडिया यूएस के बारे में चर्चा की गई है और इंडिया यूएस के जो टू प्लस टू का डिस्कशन है वो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग बता दिया है। वही बातें यहाँ पर आप लोग देख पाओगे टू प्लस टू के अंदर क्या क्या डिस्कशन किया गया, एस जयशंकर साहब ने क्या स्टेटमेंट दिया, उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे हमारे, अ, डिफेंस मिनिस्टर ने क्या स्टेटमेंट दिया, एस फोर हंड्रेड को लेकर कार्ड से सैंक्शंस लगाएंगे नहीं लगाएंगे नहीं लगाएंगे, वो सारी बातें मैंने आप लोगों को अभी ऑलरेडी बता दी हैं। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर कुछ शॉर्ट न्यूज़ हमारे पास, शॉर्ट आर्टिकल्स, उनको कवर करते हैं। सबसे पहला आर्टिकल पेज नंबर वन पर ही आपको ये पिक्चर देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे बात की गई है अभी यहाँ पर आप कह सकते हो एक सौ तीन साल हो चुके हैं जलियांवाला बाग मैसेकर को, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे जलियांवाला बाग हत्याकांड था क्या। तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, थर्टीन अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी की बात है, एक भीड़ इकट्ठी होती है लगभग दस हज़ार लोगों की, उसके अंदर मेन और विमेन सभी लोग होते हैं, यहाँ पर आप लोग देख पाओगे। अब मेन विमेन बच्चे सब लोग इकट्ठे होते हैं जलियांवाला बाग पर और रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई जो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू हैं और डॉक्टर सत्यपाल है इनको रिलीज़ कर दिया जाए, क्योंकि इनको अरेस्ट कर लेते हैं। अब ये जो दो प्रोमिनेंट लीडर्स हैं ये बेसिकली हिंदू मुस्लिम यूनिटी को लेकर काम करते थे, हिंदू मुस्लिम को यूनाइट किया था इन्होंने, और आप कह सकते हो इन्होंने एक प्रोटेस्ट किया अगेंस्ट द रॉलेट एक्ट, जो सर, अ, उस समय अंग्रेजों का रॉलेट एक्ट था उसके अगेंस्ट में इन दोनों व्यक्ति ने प्रोटेस्ट किया, इनको अरेस्ट कर लिया गया। अब इनको अरेस्ट कर लिया तो यहाँ पर दस हज़ार आदमी यहाँ पर औरतें बच्चे सब इकट्ठे हुए और इनको रिलीज़ करने के बारे में मांग करी कि नहीं इनको रिलीज़ करना चाहिए। तो क्या हुआ, जब सब इकट्ठे थे तो उस समय जो ब्रिगेडियर जनरल डायर थे, जब जैसे उन्होंने सुना कि भाई यहाँ पर सब कुछ इकट्ठे हुए हुए हैं, सारे लोग दस हज़ार लोग के आसपास इकट्ठे हुए हैं, तो उन्होंने क्या किया, अपने ट्रूप्स को फैला दिया, अपने सोल्जर्स को सभी जगह पर फैला दिया और इनको ऑर्डर दे दिया कि भाई आप ओपन फायर कर दो। और फिर आप देख पाओगे इस प्रकार से अंग्रेज़ों के थ्रू ओपन फायर किया गया। यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर ये जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, ये जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। अब क्या हुआ कि इस पूरे पार्क में से भागने की जगह सिर्फ एक ही थी, एक ही जगह थी निकलने के लिए, लेकिन क्या हुआ, वो जो उस एग्जिट को भी बंद कर दिया गया था। तो आप कह सकते हो कितनी बुरी तरह से यहाँ पर ये काम किया गया है। एग्जिट को भी बंद कर दिया गया था, उसके बाद ये किलिंग्स हुई हैं। इनफैक्ट वहाँ पे कुआं वगैरह पाया जाता था, ठीक है, आपने इसके बारे में हिस्ट्री में पढ़ा होगा। तो वहाँ पर भी बहुत सारी जो लाशें फिर बाद में वहाँ से निकाली गई थी। तो काफ़ी सारे इनोसेंट सिविलियंस को यहाँ पर मार दिया गया था, हंड्रेड्स ऑफ सिविलियंस की यहाँ पर जान चली गई थी इस जलियांवाला बाग मैसेकर के अंदर। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। उसके बाद एक आर्टिकल छोटा सा ये आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे स्काईमेट, स्काईमेट क्या है, एक प्राइवेट वेदर कंपनी है। इनका कहना है no El Nino expected, it will be a normal monsoon. अब की बार कोई भी एल नीनो नहीं आने वाला, यहाँ पर एक नॉर्मल मानसून रहने वाला है, ऐसा इनका कहना है। ये बात की जा रही है आने वाले अगस्त के अंदर यहाँ पर जो भी चेंजेस होंगे, हमारा मानसून वगैरह आएगा, तो यहाँ पर एल नीनो नहीं आएगा, मानसून रहने वाला है, नॉर्मल मानसून रहेगा, ऐसा इनका कहना है। तो आप कहोगे एल नीनो तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हाँ इसके ऊपर क्वेश्चन बन चुका है, यूपीएससी पहुंच चुका है, तो यूपीएससी पूछ चुका है एल नीनो और ला नीना के बारे में। तो एल नीनो ला नीना क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ सिंपल से शब्दों में। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये होता है नॉर्मल ईयर, ठीक है, क्योंकि अभी हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं कैसे नॉर्मल मानसून और एल नीनो के बारे में। तो ये होता है नॉर्मल ईयर। नॉर्मल ईयर में क्या होता है, जो इक्वेटोरियल विंड है ये क्या करती है, ये गर्म पानी को इधर गैदर कर लेती है, इकट्ठा कर लेती है। आप देख पाओगे यहाँ पर इंडिया हुआ, इधर आपको यहाँ पर ये कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी, आसियान वाले देश हो गए, इधर यहाँ पर आपको ऑस्ट्रेलिया देखने को मिलेगा, और इधर यूएस हो गया, और इधर साउथ अमेरिका हो गया। अब होता क्या है, यहाँ पर जो पानी है ये जब गर्म पानी इधर इकट्ठा हो जाता है, गर्म पानी जब इधर से घूमकर इधर आता है, यहाँ पर आप देख पाओगे हमारी अर्थ का मूवमेंट है, अर्थ के मूवमेंट का भी एक रोल देखने को मिलेगा, ठीक है, बट यहाँ पर समझने के लिए आप इतना समझ सकते हो, जब गर्म पानी यहाँ पर इकट्ठा रहता है, अब गर्म पानी होगा तो क्या होगा, उसमें वेपराइजेशन भी होगा और बारिश वगैरह भी होगी। जिस ये आपने ज्योग्राफी में पढ़ा हुआ है, जहाँ पर गर्म पानी है वहाँ पर बारिश वगैरह होगी, तो बारिश यहाँ पर होगी, तो ये नॉर्मल ईयर होता है हमारे लिए। बट एल नीनो क्या होता है, एल नीनो के अंदर क्या होता है, जो ईस्टर्ली विंड होती हैं वो यहाँ पर कमज़ोर हो जाती हैं, और जो गर्म पानी है वो यहाँ से बहकर इधर पहुँच जाता है साउथ अमेरिका की साइड में। साउथ अमेरिका की साइड में चिली, पैराग्वे, यहाँ पर पेरू आपको देखने को मिल जाएगा, इधर चिली देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। तो जो गर्म पानी है वो यहाँ पर फिर लास्ट में इधर की साइड पहुंच जाता है, तो ये हमारा एल नीनो वाला ईयर कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एल नीनो के टाइम पे ये बारिश इंडिया के अंदर नहीं हो पाएगी, क्योंकि गर्म पानी यहाँ पर होगा तभी बारिश होगी इस वाले रीजन में। लेकिन क्या होगा, एल नीनो की कंडीशन में ये सारा पानी वार्म वाटर इधर पहुंच जाता है, तो बारिश इधर होगी, इधर सूखा पड़ जाएगा, इधर नहीं होगी। तो यही बताया जा रहा है कि भाई आपकी बार कोई भी एल नीनो एक्सपेक्टेड नहीं है, एक मानसून देखने को मिलेगा, होगी यहाँ पर बारिश, ये हम लोग देख पाएंगे। क्लियर हुआ? आई होप आप लोग इसको समझ गए होंगे। उसके बाद अगले एक आर्टिकल था, इस आर्टिकल के अंदर बताया गया India likely to miss years solar capacity target. इसका मतलब क्या है, इसका यहाँ पर बताया गया कि देखो भारत ने अपना टारगेट रख रखा था 2022 के लिए कि हम लोग 100 गीगावाट का सोलर पावर कैपेसिटी को अचीव कर लेंगे। मतलब कि यहाँ पर हम लोग 100 गीगावाट तक की जो एनर्जी है वो हम लोग सोलर एनर्जी से जनरेट कर रहे होंगे। सूर्य के माध्यम से एनर्जी जो निकल रही है, मतलब उसकी एनर्जी का हम लोग इस्तेमाल करके इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर रहे होंगे। हमारा टारगेट था कि हम लोग 100 गीगावाट तक इसको इंस्टॉल कर पाएँ, लेकिन क्या हुआ, हम लोग यहाँ तक नहीं पहुँच पाए, ऐसा ही रिपोर्ट बताती है। अगर हम लोग दिसंबर 2021 तक का डेटा देखें तो India ने अभी तक केवल 55 गीगावाट तक ही यहाँ पर अपना जो तैयारी वो कर पाया है। ठीक है, लगभग आप कह सकते हो 2022 के 8 महीने बचे हुए हैं अभी, और यहाँ पर जो 8 महीने रिमेनिंग है इसके अंदर यहाँ पर आप कह सकते हो कि 50% 100 गीगावाट का हम लोग को अचीव करना पड़ेगा। अभी यहाँ पर आप कह सकते हो हमने 50% तक, मतलब अगर 100 गीगावाट तक का हमने अपना पूरा का पूरा टारगेट रखा था कि इतना हम लोग क्या करेंगे, इंस्टॉल कर देंगे और यहाँ पे सोलर पावर जनरेट करेंगे, तो इसका 50% अचीव हो पाया है। और वो 50% आने वाले टाइम पर हम लोग बाकी अचीव कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे मैटर करता है, लेकिन उसमें काफ़ी सारे चैलेंजेस फेस करने को मिलेंगे ऐसा बताया गया। यहाँ पर बताया गया कि सबसे बड़ी बात, यहाँ पर सबसे बड़े चैलेंज क्या है, सबसे बड़ा चैलेंज आया है कोविड नाइन्टीन। यहाँ पे बताया गया कि देखो कोविड नाइन्टीन की वजह से सप्लाई चेन के अंदर डिसरप्शन देखने को मिला, इसकी वजह से प्रॉपर ये सोलर पैनल्स इंस्टॉल नहीं हो पाए, या फिर जो रूफ टॉप है, रूफ टॉप यानी छतों के ऊपर जो सोलर पैनल्स लगाए जा रहे हैं, इसके अंदर भी काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली है, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। I hope आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा। तो रूफ टॉप सोलर पैनल सही से काम नहीं करें, इनके अंदर एक गिरावट देखने को मिली है, इसी की वजह से हम लोग अपने टारगेट जो हमने डिसाइड किया था वो अचीव नहीं कर पाए। बाकी एक आर्टिकल ये देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे बात की गई है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर का, जो इंटर मिनिस्ट्रियल ग्रुप है ये बेसिकली यहाँ पर फोकस करेगा साउथ एशिया वाले रीजन के अंदर। यहाँ पे बात की गई एक मीटिंग के बारे में, यहाँ पर एक मीटिंग, कौन सी मीटिंग के बारे में चर्चा की जा रही है, देखो बोला गया inter ministerial coordination group I M C G, इसकी मीटिंग होगी ट्यूसडे में आज, और इसमें हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन साहब होंगे और ये यहाँ पर इस पहली मीटिंग को स्टार्ट करने वाले हैं। इसके अंदर 10 मिनिस्ट्रीज होंगी, सीनियर ऑफिशियल्स होंगे, कैबिनेट सेक्रेटरीट होंगे, नेशनल सिक्योरिटी, ये सभी लोग यहाँ पर इस मीटिंग के अंदर पार्टिसिपेट कर चुके हैं। अभी अगर हम लोग बात करें कि मतलब ऑब्वियस सी बात है ट्यूसडे कल था तो ये मीटिंग हुई है। अब इस मीटिंग के अंदर क्या-क्या डिस्कशन उठाया गया, देखो इस मीटिंग के अंदर अंदर बात की गई है, फिनेंस को लेकर चर्चा की है, फिशरीज़ का कॉन्सेप्ट लिया गया है, क्योंकि अगर आप लोग देखोगे ये मीटिंग बेसिकली साउथ एशिया के ऊपर फोकस करती है। साउथ एशिया का पोर्शन कौन सा है, तो साउथ एशिया में आपको India, पाकिस्तान, इधर अफगानिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, ये सारे साउथ एशियन कंट्रीज देखने को मिलेंगी। तो इनके साथ डिस्कशन किया गया, प्रॉपर फोकस किया गया, यहाँ पर बायलैटरल टाइज के ऊपर फोकस किया गया। जो ये मीटिंग है इसने जोर दिया कि हम लोग किस प्रकार से आपस में India के जो रिलेशन है इन सारे हम लोग साउथ एशियन कंट्रीज़ के साथ में अपने बढ़ा सकते हैं, और वो बढ़ा सकते हैं कैसे, इन्वेस्टमेंट करके, बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करके, डेवलपमेंट करके, बॉर्डर सिक्योरिटी को कर कर हम लोग यहाँ पर अपने रिलेशंस को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। उसके बारे में चर्चा की गई इस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर में, ये आप लोग देख पाओगे। क्लियर हुआ? बाकी साउथ एशियन कंट्रीज़ के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर ही लिया।
उसके बाद इकॉनमी सेक्शन पे भी काफ़ी सारे आर्टिकल देखने को मिलेंगे। इकॉनमी न्यूज़ के अंदर यहाँ पर आपको दो आर्टिकल देखने को मिलेंगे जो कि The Hindu के अंदर कवर करे गए। एक आर्टिकल है यूएस के अंदर जो महंगाई है वो 8.5% तक यहाँ पर पहुँच चुकी है। इन्फ्लेशन यहाँ पर पिछले चालीस, चालीस सालों के अंदर सबसे ज़्यादा हाई है। अगेन हमारे लिए इंपॉर्टेंट बात नहीं है, हमें India से मतलब है, हमने India का इन्फ्लेशन देख लिया। बाकी एक आर्टिकल यहाँ पर बताया जा रहा है जो डब्ल्यूटीओ है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसने मंगलवार में जो फोरकास्टिंग करी थी, मतलब जो दुनिया भर का व्यापार का जो ग्रोथ है वो यहाँ पर बढ़ रहा था, लेकिन क्या हुआ, वो फोरकास्टिंग कम कर दी गई। इन्होंने व्यापार का जो ग्रोथ है वो कट डाउन कर दिया। पहले यहाँ पर बोला था जो व्यापार में ग्रोथ है वो 4.7% होगा, अब इन्होंने बोला जो ग्रोथ है दुनिया भर के व्यापार की वो 3% की होगी। तो मतलब जो ग्रोथ है उसको कम कर दी गई। यहाँ पर पहले कुछ डिसाइड किया था कि भाई भार, भारी मात्रा में यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिलेगी, अब उसको कम कर दिया गया। उसके पीछे का रीज़न यहाँ पर रशिया यूक्रेन का वॉर बताया गया। रशिया यूक्रेन की वॉर की वजह से क्या हुआ, अभी यहाँ पर व्यापार के अंदर जो ग्रोथ है उसको कम कर दिया गया। बाकी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इसी ने यह बताया कि ग्लोबल ट्रेड वॉर का ग्रोथ को कम किया है। डब्ल्यूटीओ से पहले एक और बॉडी हुआ करती थी जीएटीटी के नाम से, आपको पता होगा, general agreement on tariff and trade करके, जिसको बनाया गया था 1947 में। और जो उरुग्वे राउंड है 1986 से लेकर 1994 के बीच में ये उरुग्वे राउंड हुआ था, यहाँ पर डब्ल्यूटीओ को बनाया गया। डब्ल्यूटीओ ने अपना काम स्टार्ट किया करना फर्स्ट जनवरी 1995 से, ये आपको ध्यान रखना है। ये अग्रीमेंट आप कह सकते हो, यहाँ पर एक जो डब्ल्यूटीओ है, डब्ल्यूटीओ को बनाने के लिए अग्रीमेंट हुआ था, उस अग्रीमेंट को हम लोग मराकेश अग्रीमेंट के नाम से जानते हैं, जो कि साइन किया गया था मराकेश मोरक्को के अंदर 1994 में। फिर 1995 से डब्ल्यूटीओ प्रॉपर काम करने लगा। डब्ल्यूटीओ एक इंटर गवर्नमेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जहां पर आप कह सकते हो व्यापार को देखा जाता है, दुनिया भर का व्यापार आज के टाइम पर यही मॉनिटर करता है। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। मेंबर्स डब्ल्यूटीओ में 164 मेंबर्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ये पुराना डेटा है, एक बार इसको करेक्ट कर लेना कितने मेंबर्स हैं, करेक्ट मेंबर का जो नंबर है नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप कर देना। बाकी India भी यहाँ पर एक फाउंडिंग मेंबर है जो 1947 का जीएटीटी था। डब्ल्यूटीओ से पहले यही वाली बॉडी व्यापार को मैनेज किया करती थी, तो इस वाले बॉडी का फाउंडिंग मेंबर भारत भी था, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। बाकी डब्ल्यूटीओ के स्ट्रक्चर के अंदर एक मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस होती है, जनरल काउंसिल होता है, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी होती है, ट्रेड पॉलिसी रिव्यू बॉडी होती है, goods council, intellectual property council, ये सारी अलग अलग बॉडीज देखने को मिलती हैं। उसके बाद बताया गया डब्ल्यूटीओ के ऑब्जेक्टिव क्या हैं, तो आप बताइए यहाँ पर सिंपल सी बात है, दुनिया भर के अंदर इंटरनेशनल ट्रेड को यहाँ पर एक तरीके से अच्छे से चलाने का काम करता है, प्लस यहाँ पर ट्रेड के ऊपर छूट देने का यहाँ पर काम करता है कि मतलब प्रॉपरली फ्रीली होकर यहाँ पर ट्रेड हो पाए, जो भी व्यापार को लेकर डिस्प्यूट होता है कंट्रीज़ के बीच में उनको रिजॉल्व करने का काम करता है, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस का काम करता है, प्लस यहाँ पर डेवलपिंग कंट्रीज़ की मदद करता है कि उनको बेनिफिट मिल पाए इस दुनिया भर के ट्रेडिंग सिस्टम से। तो ये सारे यहाँ पर आप देख पाओगे ऑब्जेक्टिव्स हैं डब्ल्यूटीओ के। आई होप आप लोगों को यहाँ पर ये भी काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुका है। नाउ ये था हमारा पूरा का पूरा newspaper analysis. As it is हम लोगों ने अपने Newspaper एनालिसिस को कर लिया है, सारी बातें जो भी चर्चा में थी वो सब हमने डिस्कस कर ली हैं। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त, और आई होप आप लोग को सपोर्ट मिलेगा। वीडियो पर लाइक का बटन है उसको दबा देना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।